बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। सब मिल चलो, मिलकर आगे कदम बढ़ाओ। श्री Krishna जी के तन में मेरे धनी ने प्रवेश किया, उनके आवेश ने प्रवेश किया। श्री Krishna कन्हैया लाल की जय, तीनों पुरी धाम की जय। सुंदर साथ जी, आपने देखा पहला दिन यानी ब्रज की रिवीजन और उसके आगे पता नहीं और क्या क्या आज संजो कर लाए हैं हमारे कमलेश भाई जी, हिम्मत नगर सुंदर साथ रिवीजन करवाने वाले हैं पुनरावृत्ति श्री कृष्ण त्रिधा लीला की। अटेंटिव होकर बैठ जाइए और ये देखिए पूरी बारिश होती हुई, ये तो आपको पता ही है, ये तो हर ब्रह्मांड के, आई थिंक हर हिंदू को भी ये पता है कि ये क्या बनाया गया है। बारिश वर्षा होती हुई, इंद्रदेव का प्रकोप, बिजली कड़कती हुई, और ये हमारे धनी जी ने उठाया था। सुंदर साथ जी, 11 साल 52 दिन से पहले की ही ये लीला है। उसी दौरान ये हुआ कि गोवर्धन पर्वत को अपनी उंगली पर उठा लिया। अति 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 सुंदर हमारे थंबनेल बनाते हुए सुंदर साथ, आपके चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी। आइए सुंदर साथ जी, चलते हैं कमलेश भाई जी की ओर और, और तैयार मुस्तैद अटेंटिव हो जाइए। मैक्सिमम हैंड रेज आज काउंट होने वाले हैं, फर्स्ट टाइम इन सहयोगिता, वेरी फर्स्ट टाइम। और हाँ जी, जो जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनको इनाम भी मिलेगा। अंत में दिल में आया था, गिल्ट फीलिंग हो रही थी कि ऐसा पिछली बार हो नहीं पाया, पर इस बार वो सरप्राइज बनकर कल ही तैयार हो चुका है। जो जो पार्टिसिपेट करेंगे केवल उनको मिलेगा, बाकी सबको दे दिया जाएगा। जैसे कि सारे ब्रह्मांड को मुक्ति दे देंगे पिया जी, पर जो जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनका नाम लिखकर वो मिलेगा, बाकियों को बिना नाम के बांट दिया जाएगा। प्रणाम जी कमलेश भाई जी।
आवाज आ रही है?
हाँ जी, थोड़ा आप पास आए थे ना थोड़ा सा स्क्रीन के, तो आ रही जी।
आ रही है?
हाँ जी, जी भाई।
हाँ जी, ठीक है। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। मैं थोड़ा ब्रज, ब्रज के रिलेटेड प्रश्न आया यार, ब्रज लीला के लिए, ठीक है।
जी
तो देरी न करते हुए शुरुआत कर देते पहले प्रश्न। हाँ जी, तो सबसे पहला प्रश्न है कि जो अपने त्रिधा लीला कर रहे हैं उसके बारे में कि त्रिधा लीला में कौन कौन सी लीलाएं आती है? त्रिधा लीला में कौन कौन सी लीला का समावेश होता है?
जी, quickest team in hand raise भी ध्यान रखिएगा। क्विकेस्ट कौन सी रही जिन्होंने सबसे जल्दी हैंड रेज किए? Fastest team in raising hands, very good. हाँ जी, रूबी जी ने पहला हाथ खड़ा किया था इसलिए उनके पास जा रही हूँ। प्रणाम जी। त्रिधा
प्रणाम जी, प्रणाम जी।
सबसे पहले जो है वो ग्यारह साल बावन दिन की लीला है ब्रज में। दोबारा प्रतिबिंब की लीला जो ग्यारह दिन की है वो है। और तीसरी जो केवल विष्णु जी के तन से हुई थी, उनके जीव से, बाकी के सौ सालों की, वो तीसरी लीला है। ये तीनों त्रिधा लीला है जो श्री Krishna जी के तन से हुई थी।
जी, तो इसमें योग माया नहीं आती है।
नहीं नहीं, योग माया का कोई इसमें नहीं।
बिल्कुल सही, अति सुंदर। एक रिक्वेस्ट और है, कईयों ने हैंड रेज करके नीचे कर दिया, मत कीजिए, सुंदर साथ को थोड़ा समय लगेगा नोट करने में, तो इसलिए नीचे मत कीजिए, ऊपर ही रखिएगा लास्ट तक अपना हैंड। थैंक यू, प्रणाम जी। I am lowering hands. आप हो सके सुंदर साथ जी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इनका, ताकि आपको बाद में दिक्कत ना हो काउंटिंग करने में। जी भाई।
हाँ जी दीदी, तीसरी जो लीला थी वो 112 वर्ष की थी कि 100 साल की थी?
जी, वो सौ वर्ष की ही, सौ वर्ष की नहीं रही होगी एक्चुअली में, क्योंकि तीसरी लीला विष्णुमय हो जाने की थी और विष्णु जी तो एक सौ बारह वर्ष तक वहाँ पे रहे हैं।
Krishna त्रिधा लीला।
आवेश की लीला सौ वर्ष जरूर रही, पर ये तो प्रतिबिंब लीला की बात ही नहीं हो रही, ये तो त्रिधा लीला की बात हो रही है। तो तीसरी लीला एक सौ बारह वर्ष की रही, पूरे विष्णुमय रहे वो जब तक। अति सुंदर भाई, वेरी गुड
जी वही था।
जी।
हाँ जी, तो अगला प्रश्न है कि जे जो खेल बना उसमें कितने ब्रह्मांड हुए?
ये जो खेल देखने हम आए हैं सब, इसमें कितने ब्रह्मांड हुए
अब तक आज, आज दिन तक का बता।
आज दिन तक कितने ब्रह्मांड हुए? वाह भाई वाह, वेरी गुड जी। तो अनीता त्यागी दीदी इश्क टीम से पहला हैंड उनका ही रेज हुआ था। प्रणाम जी।
प्रेम प्रणाम दीदी। इसमें तीन ब्रह्मांड हुए, ब्रज, रास और जागनी।
जी भाई।
हाँ जी, हाँ जी,
जी आप कंफर्म करते जाइएगा। अति सुंदर प्रणाम जी अनीता दीदी, अति सुंदर। इश्क टीम का भी राइट आंसर का खाता खुल चुका है, अति सुंदर।
सही है। तो अगला प्रश्न है कि जो तीनों ब्रह्मांड आपने बताया उसमें कौन क्या स्थिति थी हमारी, ब्रह्म सृष्टियों की क्या स्थिति थी?
जी, तीनों ब्रह्मांडों में ब्रह्म सृष्टियों की स्थिति कैसी थी? आप प्रश्न को समझ जी भाई।
ब्रज, रास और जागनी। हाँ जी, ब्रज, रास और जागनी में तीनों ब्रह्मांडों में स्थिति क्या थी हमारी?
जी, कैसी स्थिति थी? हालाँकि ज्योति सिंह जी रहनी टीम से उन्होंने हैंड रेज किया हुआ है, पर मैं ज्योति जी आपने अपनी टीम का नाम नहीं लिखा है। आई थिंक ज्योति शाह जी हैं, उन्होंने टीम का नाम नहीं लिखा। I was going to you but I am not coming today, क्योंकि आपकी टीम का नाम नहीं है। तो मैं राधिका जी के पास जा रही हूँ जागनी टीम से। प्रणाम जी। तो अपना, अपना टीम का नाम आपको लिखकर आना पड़ेगा। कुछ सुंदर साथ के अभी भी मैं देख पा रही हूँ, Jayashree Ben no name, Varsha ji no name, Swarna aunty no name, Sushma Dhami ji आपकी टीम का नाम नहीं लिखा गया है, तो आपको अपनी टीम के नाम लिखने हैं अपने साथ जी। पर आप हैंड रेस कर सकते हैं, वो काउंट नहीं हो रहे आपकी टीम्स में जी। प्रणाम जी। राधिका बेटा, सोनी बिटिया, जागृति टीम से जी, जल्दी से बोलिए बेटा, फास्ट
ब्रज में पूरी नींद में और योग माया में आ, आधी आधी नींद और आधी जागृत और जागनी में पूरी जागृति।
जी। बहुत सुंदर, वेरी गुड, अति सुंदर, प्रणाम जी।
और ये तीनों जो काल माया, योग माया और जो परम धाम है, ये तीनों में किस प्रकार की लीला होती है?
जी। तो तीनों में काल माया, योग माया, परम धाम में किस प्रकार की लीला होती है? बहुत सुंदर, प्रेम टीम के भी हाथ बहुत खड़े हो रहे हैं, अति सुंदर जी। शशि गुप्ता जी प्रणाम जी।
आवाज आ रही है?
जी बहुत अच्छी आ रही है।
काल माया में तो प्रेम की लीला होती है और योग माया में भी प्रेम वियोग दोनों ही दिखाए गए थे। और जाग
ये शायद उसके बारे में पूछ रहे हैं, द्वैत वैसी वाली लीला पूछ रहे हैं।
जी हाँ जी,
जी
अद्वैत, अद्वैत इसको बोलेंगे तो ऐसे ना, द्वैत की लीला, अद्वैत की लीला, स्वलीला अद्वैत
जी बिल्कुल सही। तो द्वैत की क्या परम धाम में कहा आपने?
लीला काल माया में, योग माया में अद्वैत की लीला होती है, वहां कुछ बनता मिटता नहीं है।
वेरी गुड,
और परम धाम में होती है स्वलीला अद्वैत की।
अति सुंदर, बहुत सुंदर उत्तर, very good. And look at the confidence सुंदर साथ जी, नए सुंदर साथ का प्रेम टीम को बधाई देना चाहूंगी, नए सुंदर साथ को आगे बढ़ा रहे हैं जो, वेरी गुड जी।
हाँ जी, सही बताया उन्होंने। ये आगे का प्रश्न है कि खेल में आने का महाकारण क्या रहा?
खेल में आने का महाकारण, विल सी कि नए सुंदर साथ आपकी टीम से कितने हाथ उठा रहे हैं। नए सुंदर साथ आप खुद देखिएगा आपकी टीम में कितने नए सुंदर साथ ने आज हाथ उठाया है, कल फिर होने वाली है, क्योंकि नए सुंदर साथ को पहले अनम्यूट किया जाएगा सहयोगिता में। That will be your real test कि आपने उनको कितना तैयार किया है प्रबुद्ध सुंदर साथ ने। वेरी गुड जी। रानी दीदी प्रणाम जी, आनंद टीम से।
Rajji ने अपनी सहेबी दिखानी थी, इश्क और सहेबी दिखानी थी, इसलिए
जी, ये कारण रहा कि महाकारण रहा?
ये महाकारण।
जी, तो कारण क्या रहा?
कारण रहा सखियों, अक्षर ब्रह्मा ने अक्षर ब्रह्मा को खेल दिखाना था सखियों का, और सखियों को दिखाना था अक्षर ब्रह्म का खेल।
जी, बहुत सुंदर, अति सुंदर। सखियों ने मांगा और अक्षर ब्रह्म ने भी मांगा, अति सुंदर। प्रणाम जी।
हाँ, सही सही बताया एकदम। चलो अगला प्रश्न ले लेते। तीसरी भौम की परसाल में अक्षर ब्रह्म ने क्या देखा था?
तीसरी भूम की पड़साल में अक्षर ब्रह्म ने क्या देखा था? और मैं जा रही हूँ एक नए सुंदर साथ के। वेरी गुड, जयश्री बेन अपना नाम चेंज करके आ चुकी हैं, उन्हीं के पास जा रही हूँ और वो इश्क टीम से हैं। प्रणाम जी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी। उसने Rajji का आधा मुख देखा था और जो शक्ति और लीला कर रही थी उसका उसको ये मालूम पड़ गया कि वहाँ कुछ।
जी, बहुत सुंदर, अति सुंदर। जी भाई।
हाँ जी, चलो अगला प्रश्न है कि खेल देखने की इच्छा पहले किसके दिल में आई?
अरे वाह, बहुत सुंदर। खेल देखने की इच्छा पहले किसके दिल में आई? जिनके टीम के नाम नहीं लिखे हुए मैं उनके पास नहीं आ रही हूँ सुंदर साथ जी। अभी चितवन टीम, शकुंतला थपालिया जी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी दीदी, प्रणाम सुंदर साथ। पहले अक्षर ब्रह्मा के दिल में आई, फिर सखिया के दिल में आई।
अरे वाह, उससे भी पहले किसके? अच्छा, देखने की इच्छा तो बिल्कुल सही, अक्षर ब्रह्म बिल्कुल सही, दिखाने की
देखने के इच्छा जी।
सही बात
पिया में आई, देखने की अक्षर ब्रह्म, अति सुंदर। प्रणाम जी, चितवन टीम, बहुत बहुत सुंदर।
नहीं, एकदम परफेक्ट है। अभी अगला है, चार ऑप्शन वाला है, उसमें से चुनना है, ठीक। धनी जी का जोश पहले कब आया? तो ऑप्शन है गोकुल में, मथुरा में, वृंदावन में या केवल ब्रह्म में।
ध्यान से सुन के बताएँगे सुंदर साथ भाई, रिपीट कीजिएगा एक बार प्लीज।
हाँ जी, धनी जी का जोश पहले कब आया? तो गोकुल में आया, मथुरा में आया, वृंदावन में आया या केवल ब्रह्म में आया? ये चार ऑप्शन में से।
धनी जी, जोश की बात हो रही है, जोश की। जी, तो अभी तक हमारी किस टीम की टर्न नहीं आई है? ईमान टीम से तृप्ता जी, प्रणाम जी।
हाँ, सबसे पहले मथुरा में आया।
अच्छा, गोकुल में नहीं आया? गोकुल में
जन्म जब हुआ तो अब मैं- जोश वहाँ आया ना।
मास्टर जी का भी बहुत बहुत धन्यवाद साथ में सहयोगिता निभाने के लिए। अति सुंदर, बिल्कुल सही उत्तर। मथुरा में जोश पहले प्रवेश कर गया था। वेरी वेरी गुड ईमान टीम, अति सुंदर जी।
हाँ जी, एकदम सही है। चलो अगला है कि ब्रज लीला का प्रारंभ कब से हुआ, कहाँ से हुआ?
जी, ब्रज लीला का प्रारंभ कब से हुआ? प्रारंभ जी, लीला का प्रारंभ, बहुत ध्यान से सुनिएगा हर प्रश्न को, कहाँ से हुआ, कब से हुआ? जी शीतल जी ईमान टीम फिर से आ गई हैं, प्रणाम जी।
प्रणाम जी। जब नंद घर कियो प्रवेश, धनी जी ने जब नंद घर कियो प्रवेश, उसका आवेश आया ना, तब हम ब्रह्म सृष्टि आई, तब से ब्रजलीला का प्रारंभ हुआ।
जी भाई
हाँ जी सही है। <laughs> एक
परफेक्ट, अति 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 सुंदर, वेरी गुड ईमान टीम, ऑसम, बहुत सुंदर परफॉर्मेंस। हाँ जी,
क्योंकि उनका ही पहला नंबर है ना ईमान टीम का, इसमें तैयारी जोरों से चल रही
अरे वाह, जोरों शोरों से तैयारी चल रही है, बिल्कुल जी।
है। अगला प्रश्न है, ईश्वरीय सृष्टि के मूल तन आज कहाँ पर है?
आज, आज पे फोकस कीजिए, ईश्वरी सृष्टि के मूल तन आज कहाँ पर है?
आज का
जी, तो हमारे पास मेहर टीम से हैं इंद्रावती सखी, प्रणाम जी।
प्रणाम दीदी जी। आ, आ, ईश्वरीय सृष्टि के मूल तन तो अभी नहीं है ना?
नहीं है अभी?
तन, तन तो नहीं है ना, तन मिला ही नहीं है उनको अभी तक।
बिल्कुल सही, अति सुंदर, प्रणाम जी। मूल तन कहीं नहीं है उनके, बहुत सुंदर, प्रणाम जी। नूरी तन तो मिले थे उनके, कहाँ पे जीवों को मिले हैं, पर मूल तन उनके कहीं नहीं है। बहुत सुंदर, प्रणाम जी।
सही है। चलो अभी जब विष्णु जी का जीव कब आया? ब्रज लीला में विष्णु जी का जीव कब आया?
ब्रज लीला में एक एक चीज पे ध्यान देना है। विष्णु जी का जीव कब आया, व्हेन, कब आया जी? तो अभी वेरी गुड, नए सुंदर साथ जो हैंड रेस कर रहे हैं, कांग्रेचुलेशन टू टीम्स। नए सुंदर साथ हैंड रेस करते हुए एकता अग्रवाल जी सिंगार टीम से, प्रणाम जी।
प्रणाम जी। जी, विष्णु जी का जीव तो श्री Krishna जी के अंदर सूक्ष्म रूप से था, वो ब्रज लीला में प्रकाशित नहीं था, सूक्ष्म रूप से Krishna जी के अंदर था।
जी। एक, एक और सुंदर साथ को मौका मिल रहा है इसमें, तो वो हम चल रहे हैं। वर्षा गर्ग जी, कैमरा ऑन कीजिए, जो सुंदर साथ उत्तर देना चाहते हो कैमरा ऑन कीजिए, ये ना हो मौका छूट जाए। जी वर्षा जी इसका उत्तर देंगी रहनी टीम से, प्रणाम जी।
प्रणाम जी दीदी। दीदी विष्णु जी का जीव तो गर्भ के अंदर ही प्रवेश कर गया, जब भी तो मतलब जन्म हुआ है ना, जीव तो तभी प्रवेश कर गया।
जी, व-, जीव गर्भ में प्रवेश करता है, तो विष्णु जी का जीव ब्रज लीला में, इज इट राइट भाई?
हाँ जी, हाँ जी, वो
बिल्कुल सही, अति सुंदर वर्षा जी। रहनी टीम का भी खाता खुल चुका है, बहुत बहुत सुंदर। और कुछ टीम्स के नाम मैं देख नहीं पा रही हूँ, मैं ढूंढ रही हूँ, उनकी बारी नहीं आई है, पर उनका कोई सदस्य शायद नाम लिखकर आया नहीं है। जी सु-, जी भाई।
हाँ जी, अभी एक शेयर स्क्रीन कर रहा हूँ, जो उसमें क्या क्या गलती है वो सुधारनी है।
जी, तो पहली लाइन की गलती कोई और टीम सुधारेंगी, दूसरी कोई और, ऐसे चलेंगे। जी भाई, बड़े ध्यान से सुन लीजिएगा, हो सकता है असल सहयोगिता का भी कुछ कुछ हिंट हमारे ये प्रश्न की बात नहीं कर रही, पर काफी प्रश्नों में क्या पता मिल जाए, इसलिए बड़े ध्यान से सुनिएगा। जी, पहली लाइन, जी भाई पहली लाइन आप पढ़ दीजिए।
हाँ जी। हाँ जी, पहली लाइन है, खेल देखने की इच्छा सबसे पहले श्यामा जी के दिल में आई।
वेरी गुड। तो मेहर टीम से रेनू जी अनम्यूट करेंगे। प्रणाम जी। जी रेनू जी प्रणाम जी।
खेल देखने की इच्छा अक्षर ब्रह्म के दिल में आई थी सबसे पहले।
वेरी गुड, अति सुंदर, ब्यूटीफुल उत्तर। नीना जी इश्क टीम से दूसरी लाइन अभी पढ़ेंगे भाई, आप उसको करेक्ट कीजिएगा।
हाँ जी।
जी भाई।
हाँ जी, उसके बाद अक्षर ब्रह्म के दिल में और फिर सखियों के दिल में आई, जो खेल देखने की इच्छा थी।
जी नीना जी, नीना जी इश्क टीम से प्रणाम जी।
प्रणाम प्रणाम जी प्रणाम जी। उसके बाद पहले Rajji के अक्षर ब्रह्म के दिल में आई थी, फिर सभी सखियों के दिल में आई थी। इसमें आएगा कि उसके बाद उठा के पहले अक्षर ब्रह्म के दिल में और फिर सखियों के दिल में आई।
और श्यामा जी के कब आई?
सखियों के साथ।
जी, तो श्यामा जी और फिर साथ ही सखियां, अति सुंदर प्रणाम जी, बहुत सुंदर नीना दीदी, वेरी गुड।
सखियों, हाँ जी।
इश्क टीम ब्यूटीफुल। ब्रह्म ज्ञान से कैलाश जी बताएंगी नेक्स्ट का उत्तर जब भाई पढ़ लेंगे। जी
हाँ जी, फिर आता है कि सबसे पहले अखंड की शक्ति गोकुल में आई।
जी कैलाश जी प्रणाम जी।
सबसे पहले अखंड की शक्ति ब्रज में आई।
जी, ब्रज में आई क्या गोकुल में आई या फिर अ, द्वारिका में आई या फिर मथुरा में आई या फिर
नहीं, मथुरा में, मथुरा में आई।
मथुरा में कौन सी आई थी अखंड की शक्ति?
राज्य का जोश।
अरे वाह, बिल्कुल परफेक्ट। अखंड की शक्ति मथुरा में आई थी और वो था Rajji का जोश। इज इट करेक्ट भाई?
हाँ जी, एकदम परफेक्ट, सही।
जी बिल्कुल सही। अब हम चल रहे हैं अगली लाइन, आप पढ़िए।
हाँ जी, अगली लाइन है, जब नंद घर प्रवेश किया तब अक्षर ब्रह्म का आवेश आया और साथ में धनी जी का आवेश भी आया।
जी बबीता अग्रवाल जी समर्पण टीम, अभी तक बारी नहीं आई थी, समर्पण टीम से बताएंगी बबीता अग्रवाल जी। प्रणाम जी।
नाम जी दीदी, वो लाइन उसके जब नंद घर प्रवेश किया तो उसमें Rajji का वेश आया।
वेरी गुड। और साथ में?
साथ में अ, अक्षर ब्रह्म का आवेश भी आया। अब वो तो पहले ही आ गया था अक्षर ब्रह्म का आवेश तो।
वेरी गुड। <laughs> बहुत बहुत सुंदर भाई, आप जितनी मर्जी भूलें इसमें डाल दीजिए, हमारे सुंदर साथ पकड़ लेंगे। वेरी गुड, समर्पण टीम बहुत बहुत बधाई। अगला, अगली नेक्स्ट पंक्ति प्लीज।
हाँ जी, अक्षर ब्रह्म की आत्म नहीं आई थी जब नंद घेर प्रवेश किया।
अक्षर जी, अक्षर ब्रह्म की आत्म नहीं आई थी। मैं जा रही हूँ नीलम सेठी जी, सेवा सुंदर साथ, सेवा टीम से वो बताएँगे। बाकी सुंदर साथ जो सोच रहे होंगे उनकी बारी नहीं आ रही। लुक एट योर नेम, आपने अपनी टीम का नाम कईयों ने नहीं लिखा हुआ। नीलम सेठी जी प्रणाम जी।
हाँ जी। अक्षर अ, अ, नहीं, राज्य का दोष, राज्य का आवेश और अक्षर ब्रह्म का आवेश आया था।
तो अक्षर ब्रह्म की आत्म आई है कि नहीं आई है ब्रज में?
आई, अक्षर ब्रह्म की आत्मा आई है। नहीं, अक्षर, हाँ जी, हाँ जी, आई।
तो ये अक्षर ब्रह्म की आत्म ये सही है या नहीं?
अक्षर नहीं, आई है, आई है, ठीक है।
बिल्कुल, तो इसको ठीक करना पड़ेगा ना कि आई है।
हाँ जी, अक्षर ब्रह्म की आत्म तो आई है।
बिल्कुल सही, अति सुंदर। तो अक्षर ब्रह्म की आत्म आई है, ब्यूटीफुल। जी भाई।
हाँ जी, अगला, अगली लाइन है कि गोपियों के तन में श्यामा जी और सखियों की सुरता जब गोपियों ने जन्म हुआ था तब से आ गई थी।
जी, हम जा रहे हैं मेहर से विदुर भैया जी के पास। प्रणाम जी विदुर भाई।
प्रणाम जी, प्रणाम जी। गोपियों के तन में सखियों की सुरता आई, श्यामा जी के सुरता आ, राधिका जी के तन में आई थी। जन्म हुआ था नहीं, वो Krishna जी का जन्म हुआ था और सखियों तो बाल स्वरूप, वो गोपियां तो बाल स्वरूप में थे उस समय, किशोर अवस्था में थे, किशोर अवस्था में थे, किशोर अवस्था में थे।
किशोरा और वेरी वेरी गुड, बहुत लंबी लाइन पर पूरी की पूरी सही कर दी आपने विदुर भैया।
प्रणाम जी। जी प्रणाम जी।
राइट कमलेश, प्रणाम जी।
तो जन्म हुआ था, जन्म हुआ था तब से नहीं आई थी, ठीक है। कब आई थी फिर?
उन्होंने बताया।
Krishna नंदा नंदा घर प्रवेश होते ही, नंद नंदा घर प्रवेश होते ही सबके उसमें आए थे।
हाँ, नंद के प्रवेश। हाँ जी, सही है।
जी प्रणाम जी।
अरे वाह, बहुत सुंदर, वेरी गुड।
अभी लास्ट लाइन है इसकी, कुमारिकाओं के तन पर ईश्वरीय सृष्टि का आवेश आया था।
तो ये मैं इनके लिए तंग कर रही हूँ, हालाँकि वो हैंड रेज काउंट कर रही हैं। जागनी से शांता जी के पास मैं जा रही हूँ, आपने पढ़ा भी ना हो शायद, आप अभी पढ़ सकती हैं, it's a surprise for you. Shanta ji please unmute कीजिए। प्रणाम जी।
प्रणाम जी सुंदर साथ जी।
जी।
कुमारिकाओं के तन में नहीं, ईश्वरीय सृष्टि की सिर्फ सुरताएं आई हैं, कोई आवेश नहीं है।
अरे वाह, बहुत सुंदर। तो आत्म यानी कि सुरता आई है, अति सुंदर। प्रणाम जी।
हाँ जी, सही है।
वेरी गुड। तो देखिए सुंदर साथ जी, हैंड रेज काउंट करती हुई सखी, बहुत सुंदर सेवा, जागनी टीम, बहुत बहुत बधाई हो। नेक्स्ट पे जा रहे हैं सुंदर साथ।
तो सुनो, हाँ जी सुंदर साथ जी, ऐसा एक क्वेश्चन आने वाला है हर एक टीम में, इसलिए ऐसा बनाया है।
चलो अगला पहली लाइन है दूसरे, धनी जी का जोश को ही उनका आवेश कहते हैं।
जी, इसमें भी छिद्र ढूंढना है, आसपास छिद्र नहीं ढूंढने सुंदर साथ जी, हमने अब इसमें ठीक करना है इसको ढूंढ ढूंढ के। वेरी गुड। प्रेम टीम पद्मा जी के पास जा रही हूँ। प्रणाम जी।
प्रणाम जी। धनी जी का जोश ही अक्षर ब्रह्म का आवेश।
जी बहुत सुंदर, धन के जोश को ही,
धनी उनका की जगह पे अक्षर ब्रह्म आ जाएगा।
बिल्कुल सही, अति प्रणाम जी, वेरी वेरी गुड, ब्यूटीफुल।
हाँ जी।
एक ध्यान रखेंगे सुंदर साथ जी, यदि आपको अगली लाइन नहीं आती है आपको नीचे हैंड खुद करना है, मैं अनम्यूट करूंगी तो आपको ये नहीं कहना है कि मैंने तो पहली लाइन के लिए हैंड रेज किया था। जी भाई।
हाँ जी, अभी दूसरे ही है कि अक्षर ब्रह्म की आत्म और उनका आवेश एक ही होता है।
अक्षर ब्रह्म की आत्म और उनका आवेश एक ही होता है। मैं चितवन के पास जा रही हूँ, अंजू गिलोत्रा जी। और सुंदर साथ जी जितनी जल्दी हैंड रेज करते हैं उतनी जल्दी स्क्रीन पे दिखता है, तो ध्यान रखेंगे जी। अंजू गिलोत्रा जी चितवन से।
प्रणाम जी। अक्षर ब्रह्म की आत्म और उनका आवेश अलग अलग होता है, एक नहीं होता।
जी बहुत सुंदर। उनका आवेश को क्या कहते हैं?
अक्षर ब्रह्म जी का आवेश तो धनी जी का जोश।
जी बहुत सुंदर, प्रणाम जी, अति सुंदर चितवन।
सही है। अगला है, अगली लाइन है, अक्षर ब्रह्म ने चौबीस हजार सुरता उनके बुद्धि स्वरूप में धारण की थी।
जी मैं जा रही हूँ शिल्पा जी सिंगार टीम से। प्रणाम जी।
प्रणाम जी। हाँ जी, अक्षर ब्रह्म ने चौबीस हजार सुरता उनके हृदय स्वरूप में धारण की, बुद्धि की जगह हृदय आ जाएगा।
जी हृदय के अंतस्करण के तो चारों ही पार्ट्स हैं, तो वो, वो पार्ट का नाम क्या है जहां उन्होंने धारण की है? फर्स्ट वाला।
मन, चित्त, बुद्धि या अहंकार, चार में से कौन आएगा ऐसा?
मन, चित्त, बुद्धि, अहंकार में से कौन से भाग में धारण की?
उन्होंने अहंकार, अहंकार में
वेरी गुड, बहुत सुंदर। तो अहंकार में धारण की, बहुत सुंदर। उसको जी, उसको क्या कहते हैं सुंदर साथ जी? सतस्वरूप कहते हैं।
तत्व।
जी बहुत सुंदर, वेरी गुड। और शिल्पा जी मैं आपको, आ, मैं आपको कोहोस्ट दे रही हूँ, आप कृपया म्यूट करने की सेवा कीजिएगा। जो सुंदर साथ कर चुके हो, आंसर दे चुके हो, उनको म्यूट कीजिएगा। प्रणाम जी। हाँ जी भाई।
हाँ जी, अगली लाइन है, रास में भी उनको नूरी तन दिए गए थे और उनके तन आज भी अखंड रास में लीला कर रहे। ईश्वरी सृष्टि की बात हो रही है सुंदर साथ।
जी। ईश्वरी सृष्टि को ध्यान से पढ़िए, इसमें क्या गलती है, हो सकता है कोई हो ही ना, जबरदस्ती नहीं ढूंढनी है सुंदर साथ जी, पर मोस्टली तो होगी, ध्यान दीजिएगा। हाँ जी, तो ब्रह्म ज्ञान से नेहा जी, प्रणाम जी, अपना कैमरा, थैंक यू, प्रणाम जी।
जी, ईश्वरी सृष्टि को नूरी तन नहीं मिले थे, वो ब्रह्म सृष्टि के नूरी तनों में एक एक सखी के तन में दो दो ईश्वरी सृष्टि बैठी थी।
जी बहुत सुंदर, तो उनको नूरी तन नहीं दिए गए थे, ठीक है। और अगली लाइन जो उनके तन आज भी अखंड रास में लीला कर रहे हैं, क्या ये भी गलत हो गया फिर? आज भी अखंड रास में किसके तन लीला कर रहे हैं, सोचिए।
सखियों के।
जी, तो वो क्या ईश्वरी सृष्टि के हैं? उनको तो मिले ही नहीं थे, लीला कैसे कर सकते हैं?
नहीं।
बहुत सुंदर जी, उनके कोई तन वहाँ लीला भी नहीं कर रहे, उनको दिए भी नहीं गए थे। वेरी गुड, अति सुंदर ब्रह्म ज्ञान।
हाँ जी। अगला है, ईश्वरीय सृष्टि ने ब्रज रास और प्रतिबिंब रास में अलग अलग जीव पर आई थी।
ब्रज रास और प्रतिबिंब रास में अलग अलग जीव पर आई थी ईश्वरी सृष्टि। इसको कहाँ ठीक करेंगे, कैसे ठीक करेंगे सुंदर साथ जी? मैं हर लाइन के बाद हैंड्स नीचे करने की सेवा कर रही हूँ ताकि वो ना खड़े रहें जिनको नहीं पता था ये। जी हाँ जी सुंदर साथ जी, वेरी गुड। जिनकी बारी नहीं आ रही है वो अपनी टीम का नाम नहीं लिख कर आए हैं सुंदर साथ जी। तो अगली बार कल के लिए अपने को, अपने सुंदर साथ को ट्रेन कीजिएगा, ट्रेंड कीजिएगा कि नाम कैसे बदलना है। हाँ जी, तो अभी मैं जा रही हूँ चितवन टीम के पास, जोशना बेनटारा, प्रणाम जी।
प्रणाम जी। ईश्वरी सृष्टि ने ब्रज रास और प्रतिबिंब रास में अलग अलग जीव पर आए के अक्षर ब्रह्म के अक्षर अक्षर ब्रह्म की आ, आ-
नहीं, वो पूछ रहे हैं ईश्वरी सृष्टि ने ब्रज में सेम जीव धारण किया, फिर रास में और फिर प्रतिबिंब रास में, या अलग-अलग जीव पर आई थी वो?
हम्म, हाँ जी।
अलग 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 जीव के આવી હતી કે ईश्वरी सृष्टि ने तो तन तन नહોતા।
ये पूछ, तन नहीं बोल रहे, वो जीव की बात हो रही है, जीव की बात हो रही है।
जी जीव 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 ईश्वर ब्रह्म सृष्टि में प्रवेश કર્યા હતા, जीव कोई नહોતા। योग माया में सतस्वरूप ब्रह्मांड में गई।
जी, यहाँ पे सुरता की, सुरता की बात नहीं हो रही जोशना बहन, वो सुरताओं ने प्रवेश किया था, यहाँ जीवों की बात हो रही है। तो एक और सुंदर साथ सहयोगिता निभाए जी।
जीव जीव कोई नहीं है दीदी, जीव कोई नहीं है।
हाँ जी, तो ब्रज में जो जीव था वो रास में नहीं था, पर प्रतिबिंब की रास में तो जीव था ना।
जीव कोई हाँ, प्रतिबिंब में रास में जीव अखंड हुआ।
जी। हम एक और सुंदर साथ के पास चल रहे हैं। अब मैं उन सुंदर साथ के पास नहीं जा पा रही हूँ जिन्होंने नाम नहीं लिखे हुए। I am so sorry सुंदर साथ जी, टीम का नाम नहीं लिखा हुआ, सॉरी।
दीदी दीदी इसमें है कि ईश्वरीय सृष्टि की सुरता ही, ईश्वरीय सृष्टि मतलब उनकी सुरता ही हो गई, उन्होंने तो अलग अलग जीव पर आई थी, ऐसा है।
एक मिनट जी, वही अलग-अलग जीव धारण किए थे, मतलब उन्होंने, वही समझ, वही समझ रहे हैं भाई, वेरी गुड, आपने और क्लियर किया, बहुत सुंदर जी।
हाँ जी, हाँ हाँ।
और दो शब्दों में उत्तर देना है। सिंगार टीम फिर से आगे आ रही है और वो है मुकेश भैया। प्रणाम जी।
प्रणाम जी सुंदर साथ जी। हाँ जी, ये तो सही है, क्योंकि ईश्वर सृष्टि ने जो जो ब्रज में जीव धारण किए थे वो फिर उसके बाद ब्रह्म सृष्टियों ने फिर रास में गए, तो जो ब्रह्म सृष्टियों के जो जीव थे जिन पर ब्रह्म सृष्टि आई थी उनके साथ संग हो लिए। ये तो दो पॉइंट तो सही हो गए। यानी कि ब्रह्म ईश्वर सृष्टियों के जो ब्रज में जीव थे वो तो उन पर लीला करी, उसके बाद फिर जो ब्रह्म सृष्टियों के जीव रास में ले चले गए उन पर उन, उनके साथ भी लीला की। अब आ जाते हैं, अब आ जाते हैं इस प्रतिबिंब में। तो प्रतिबिंब में जो है ईश्वर सृष्टियों की जगह जो उनके जो जीव खंड हो गए थे रास में, उन वो जीव जो है वो जीव आए थे।
जी। तो अलग-अलग जीव मिले, ये राइट है, इसका मतलब कोई गलती नहीं।
हाँ जी, अलग अलग जीव मिले, बिल्कुल अलग अलग जीव मिले।
जी कमलेश भाई जी प्रणाम जी।
हाँ जी, सही बताया, लेकिन उन्होंने बताया कि जो रास में अखंड हुए थे वो जीवों की सुरता ही, तो वो सही है।
नहीं नहीं, उन्होंने अखंड ब्रज ही बोलना था शायद जी, अखंड ब्रज के जीवों की सुरता आई है जी, परफेक्ट।
हाँ जी।
और रास में तो जो धारण किए वो तो ब्रह्म सृष्टि के ही जीव थे, जो जहाँ रास खेली है उन्होंने। बहुत सुंदर। तो इसमें आपने देखा very cleverly designed question by our own Kamlesh भाई जी, इसमें कोई गलती नहीं थी, तो ध्यान देना है, जबरदस्ती गलती नहीं निकालनी, कईयों में है ही नहीं। जी भाई।
अभी लास्ट लाइन है कि ब्रज वाले ईश्वरी सृष्टि के जीव आज भी इस काल माया में भटक रहे हैं और प्रतिबिंब लीला के उनके जीव सबलिक के कारण में अखंड कर दिया।
जी भाई, इसमें ना कोई वो आ रहा है, आइकन आ रहा है, शायद पूरी लाइन नहीं पढ़ पा रहे हैं हम। हाँ जी अब ठीक है जी। तो ये कौन बताएँगे? पहले पहली लाइन का बताइएगा। ब्रज वाले ईश्वरी सृष्टि के जीव आज भी इस काल माया में भटक रहे हैं, आज भी इस काल माया में हैं। ब्रज वाले ईश्वरी सृष्टि के जीव आज भी काल माया में हैं। जी ये बहुत अच्छा किया आपने, बिल्कुल मोर पंख के रंग का रंग दिया उसको। जी आइए सुंदर साथ जी, अब हम चल रहे हैं। अब ये ईमान टीम है या दूसरी है, दोनों में से आप बताइएगा, अनिल भाई या किरण दीदी।
प्रणाम जी दीदी। व्रज वाली ईश्वरी सृष्टि की जीव आज भी काल माया में भटक रहे, नहीं भटक रहे।
जी कहाँ है फिर?
वो सबलिक के कारण में अखंड हो गए।
बिल्कुल सही। तो ये किरण दीदी आप किस टीम में काउंट होंगे? ईमान में, राइट?
ईमान में, हाँ। प्रणाम जी।
ईमान टीम का सही उत्तर लिख लीजिए। बहुत सुंदर, अति सुंदर। तो वो अखंड हो चुके हैं आज भी। अब अगली लाइन सुंदर साथ जी बताएँगे हमारी Gita दीदी चितवन टीम से। चितवन की बारी बहुत बार आई है सुंदर साथ जी, बहुत जल्दी हैंड रेज हो रहा है जी।
हाँ, क्या क्वेश्चन पूछो कमलेश जी?
भाई
हाँ जी, लास्ट लाइन है ना, उसको सही करना है। प्रतिबिंब लीला के उनके जीव सबलिक के कारण में अखंड कर दिया है, सही है या गलत?
नहीं, प्रतिबिंब लीला के सबलिक के कारण में नहीं अखंड हुए।
कहाँ गए दीदी?
हाँ तो कहाँ है?
गलत, गलत।
कहाँ गए? उसको सही,
प्रतिबिंब के, प्रतिबिंब के जीव तो, प्रतिबिंब के जीव ना कि-
तो उसको सही कीजिए, अगर कारण में तो कहाँ गए फिर?
मैं प्रतिबिंब की लीला के जीव जो है सबलिक में अखंड नहीं हुए, वो तो ब्रज के जीव सबलिक के कारण में अखंड हुए थे।
वो तो हो गए, और प्रतिबिंब वाले कहाँ गए?
प्रतिबिंब वाले तो सौ वर्ष की जब उनकी लीला समाप्त हो गई थी विरह की, तब सब अपनी अपनी जगह चले गए थे। पर जीव तो नहीं, अभी तो जीव यही है, कहीं नहीं गए।
वो तो वेरी गुड, बस यही पूछना चाह रहे थे दीदी, परफेक्ट, ऑसम।
कहीं नहीं गए, जीव तो यही है।
वो कहीं नहीं गए, वो यही है। वो जो ऊपर वाली लाइन थी ना, काल माया में ही है अभी भी।
कहीं नहीं। हाँ जी।
अति सुंदर, बहुत सुंदर।
मेरे को आधा दिखाई दे रहा है, ये पूरा नहीं दिख रहा।
हाँ नहीं, कोई बात नहीं।
आप।
और Gita दीदी हॉस्पिटलाइज थे सुंदर साथ जी, फिर भी इतना सुंदर परफॉर्मेंस, वेरी गुड, अति सुंदर टीम जी।
हाँ जी, तो ऐसे क्वेश्चन आने वाले हैं सुंदरता जी। और अभी आगे चलते हैं कि ब्रज में श- जो राधिका जी थी उनके अंदर कौन कौन सी शक्ति थी?
अरे वाह, ये तो अब हम काउंट कर रहे हैं, सौ के सौ हाथ खड़े होते हैं कि नहीं होते, नहीं तो कोई फायदा नहीं हुआ रिविजन्स का। अगर ये भी नहीं पता लगा तो कोई कुछ खास नहीं निकला उस मंथन में से। फिर राधिका जी में कौन कौन सी शक्तियाँ थी, ये तो हर एक को पता होना चाहिए। अभी तक केवल 44 हैंड्स, 47। मैंने देखना है इस क्वेश्चन में 100 में से कितने परसेंटेज जा रही है, ओवरऑल सहयोगिता की परसेंटेज क्या बन रही है। ओनली 50% बन रही है सुंदर साथ जी। ओवरऑल सहयोगिता की परसेंटेज 50 बन रही है, 55 out of 100। It's not, it's not a good data. 56%, 7 जिनको आता है हैंड रेज करेंगे, नॉट गुड।
58% फर्स्ट डिवीजन भी नहीं बन पाई है अभी तक, तो 60% होती है वो इंडिया में। फर्स्ट डिवीजन बोल रही हूँ, पोजीशन भी नहीं। दो हैंड और रेज होने चाहिए। आता है तो बैठे मत रहिए, नहीं तो मैं कर देती हूँ और कमलेश भाई कर देंगे। 60 तो कर दें इसको सुंदर साथ जी। जी 59 जी, थैंक यू।
तीन चार सुंदर साथ ने ऐसे ही हैंड रेस किया, उनको आता नहीं।
अच्छा, तो आप बताइए कौन से हैं, उनसे पूछा जाएगा।
हाँ जी, मंजुला बेन है ईमान टीम से।
जी, मंजुला बेन से ही पूछते हैं, उनको पक्का आता है, आई कैन बेट। मंजुला बेन को सबसे ज्यादा आता है। प्रणाम जी।
गो- गोपियों का तन, कालमाया का उच्च कोटि का जीव और ब्रह्म सृष्टियों का सुरता।
राधिका जी में, राधिका जी में जी, किसकी सुरता आई होगी राधिका जी में?
हाँ। हाँ, श्यामा जी की, श्यामा जी की सुरता।
हाँ जी,
बिल्कुल सही। काल माया का उच्च कोटि का तन, इन्होंने point to be noted Kamlesh भाई, वेरी गुड, इन्होंने हैंड रेज नहीं किया था, अति सुंदर, बिल्कुल सही बताया आप।
नहीं, ऐसे हाथ से किया था हैंड रेस।
अच्छा, इससे किया हुआ था,
हाँ हाँ, तीन चार सुंदर साथ ने ऐसे किया था।
ऐसा की।
वेरी गुड। वो बताया उन्होंने कि 60% हो चुका है। अरे वाह, बहुत सुंदर भाई, अति सुंदर।
हाँ जी।
मंजुला जी आप बोल सकते हैं, आपको बोलना चाहिए। और आज से I would like to request each team, अब कोई एक्सप्लेनेशन नहीं करेगा आज से अपनी टीम में, नो एक्सप्लेनेशन रिक्वायर्ड। बहुत रिवीजन हो चुकी। एक ही सुंदर साथ कई टीमों में मैंने जा जा के देखा है, एक सुंदर साथ बोल रहा है, बाकी 24-24 सुंदर साथ बैठ के सुन रहे हैं बस। व्हाट इज द यूज? अगर नए सुंदर साथ को बोलने का मौका ही नहीं मिला, प्रबुद्ध सुंदर साथ ही बोलते चले जा रहे हैं, कोई फायदा नहीं है। अब आगे से क्वेश्चन पूछेंगे और वो भी एक्सप्लेन करने वाले सुंदर साथ नहीं पूछेंगे, बाकी सुंदर साथ बनाएँगे, वो पूछेंगे और नए सुंदर साथ भी उसका उत्तर देंगे और आपसे उसकी रिपोर्ट ली जाएगी कि कितने नए सुंदर साथ ने पार्टिसिपेट किया। आज से कोई एक्सप्लेनेशन बंद हो जाएगी, एक्सप्लेनेशन नहीं होगी। जी भाई।
हाँ जी, तो वैसे कुमारिकाओं में कौन कौन सी शक्तियां थी ब्रज में?
कुमारिकाओं में, ब्रज में, ब्रज में कौन सी शक्तियां थी, ध्यान दीजिएगा जी। ब्रज में कुमारिकाओं में कौन कौन सी शक्तियां थी? और हम चल रहे हैं जागनी टीम से रमेश भाई जी के पास। प्रणाम जी। और ऐसा नहीं है कि रमेश भाई जी को बोल दिया गया आप हैंड रेज करना बंद कर दीजिए, आप करते जाइए, काउंटिंग हो रही है। शांता जी और किरण जी बहुत मुस्तैद बैठी हैं, तो आप हैंड रेज करते जाइए। जी जी रमेश भाई जी।
व्रज में कुमारिका सखियों में तन जो था वो काल माया का था, जीव उच्च कोटि का था, और सुरताएं जो थी वो ईश्वरी सृष्टि की थी।
जी बहुत सुंदर रमेश भाई जी, अति सुंदर। जागनी टीम को बहुत बहुत बधाई, अति सुंदर जी।
हाँ जी, हाँ जी।
तो ब्रज में हो गया शक्तियों का। अभी अगला प्रश्न है कि
ये, ये भाई एक ऐसा मंच है जहां बेटा पूछता और पिता उत्तर देते हैं। अति सुंदर जी भाई,
हाँ जी, अगला है ब्रज की प्रेम लीला कब समाप्त हुई?
ध्यान से सुनना, एक एक पे उन्होंने डाल दिया। पूरी सहयोगिता is designed by our own Kamlesh भाई जी। और इस बार मिठाइयों से काम नहीं चलेगा सुंदर साथ जी, ब्रज की लीला नहीं पूछा है, ध्यान से क्या पूछा है उन्होंने, अंदर एक शब्द बोल दिया उन्होंने कि ब्रज की डैश लीला कब समाप्त हुई। वो डैश अब मैं दोबारा नहीं बोल रही हूँ जी। दुष्यंत भैया प्रणाम जी, ईमान टीम
प्रणाम जी दीदी, प्रणाम जी सुंदर साथ जी। अब ब्रज में प्रेम लीला ग्यारह वर्ष तक चली।
जी, बहुत सुंदर। प्रेम लीला कब तक, कब समाप्त हुई पूछा था, तो 11 वर्ष, बिल्कुल सही। आप ना केवल ईमान टीम के बल्कि आप पूरी सहयोगिता के भी हेड हैं भाई। प्रणाम जी, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी।
हाँ जी, अगला है कि ब्रज लीला में मूल माया से कौन आया था?
अरे वाह, कमलेश भाई जी ने इस बार क्या क्या डाल दिया उसमें, मैं खुद हैरान हो जाती हूँ। मूल माया से कौन आया था ब्रज लीला में? Very twisted but beautiful questions. मेहर के पास जाती हूँ और हमारे प्रवीण भाई जी प्रणाम जी, सेवाओं में नियुक्त, इतनी सेवाएं कर रहे हैं, पता नहीं रिवीजन का टाइम निकालते कैसे हैं, पर चलते हैं। प्रणाम जी।
अक्षर ब्रह्म की सुरता ये थी ईश्वरीय सृष्टि।
अरे वाह, मूल माया पे पहुंचे ना सुंदर साथ जी, सतस्वरूप से पूछ रहे हैं। और, और कौन आ गया था भाई वहां से? वैसे क्या पूछा था भाई आपने?
हाँ जी, मूल माया से कौन आया था ब्रज लीला में?
और भी कोई आया था भाई? और भी था कोई?
हाँ जी।
हाँ, अक्ष-, अक्षर ब्रह्म की आत्म भी आई थी Krishna जी के अंदर।
आत्म कहाँ से आई थी? अक्षर ब्रह्म का कुछ और आया था
अरे अक्षर ब्रह्म का धणी जी का जोश, अक्षर ब्रह्म की आत्म,
जी। बहुत सुंदर। अब साथ लगते बता दीजिए आत्म कहाँ से आई थी?
धणी जी, अक्षर ब्रह्म की आत्म मूल माया में से आई थी।
अक्षर ब्रह्म की आत्म कहाँ से आई थी भाई? जोश वहीं से आया था, आपने राइट आंसर दे दिया।
हाँ, जोश वो, वो परम धाम से आया था, Rajji के साथ परम धाम से।
हाँ, वेरी गुड, वेरी गुड।
यस।
अक्षर ब्रह्म की आत्म परम धाम से, अक्षरधाम से आई थी। और बिल्कुल वो उत्तर आप सही दे चुके थे कि ईश्वरी सृष्टि की सुरताएं वहां से आई और कौन आया? धनी जी का जोश मूल माया से। ये दो चीजें आई थी। अति सुंदर मेहर टीम, बहुत बहुत बधाई।
अभी अगला है उसके रिलेटेड ही क्वेश्चन है कि स्वलीला अद्वैत से कौन कौन आया था?
अरे वाह, सीधा सीधा नहीं पूछ रहे हैं सुंदर साथ जी, बस घुमा घुमा के चीज वही पूछ रहे हैं, आती आपको है। पहले सोचो।
स्वलीला द्वैत कहते किसको हैं, कैसे नहीं आएगा सुंदर साथ जी, झीलेंगे, सहयोगिता में बहुत आनंद लेंगे। हाँ जी, तो मैं जा रही हूँ आनंद टीम शशि बाला जी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी। Rajji का जोश, Rajji का आवेश आया, श्यामा जी और सखियों की सुरता आई, अक्षर ब्रह्म की आत्मा आई।
अरे वाह, Rajji का एक बार फिर से बोलिएगा, Rajji का
Rajji का आवेश,
बिल्कुल सही, श्यामा जी और सखियों की
सुरता,
बिल्कुल सही, और ब्रह्म की आत्मा।
अक्षर अक्षर की आत्म।
अरे वाह, कुछ भी नहीं छोड़ा आपने तो।
हाँ जी, टोटल कितने हो गए?
अति टोटल कर दो चलो।
टोटल बारह हजार सखियां हो गई, श्यामा जी हो गए और अक्षर ब्रह्म हो गए बारह हजार दो।
और आवेश हो गया तो बारह हजार तीन शक्तियां टोटल, है ना। प्रणाम जी।
हाँ।
वैसे इसमें छुपी हुई एक महालक्ष्मी जी भी बैठी हैं, वैसे तो, तो बारह हजार चार हो जाएंगे, उनको हमने कवर नहीं किया हुआ इसमें, पर महालक्ष्मी जी भी आई हैं। बहुत सुंदर भाई, क्वेश्चन भी और आंसर भी।
हाँ जी, हाँ जी। अगला है कि ब्रज का विरह कैसे हुआ?
ब्रज का विरह कैसे, कैसे हुआ, तो आप क्या पूछना चाह रहे हैं इसमें, कैसे हुआ?
कैसे हुआ? हम्म। हाँ जी, ब्रज वैसे कि ब्रज में कैसे विरह, गोपियों ने कैसे छोड़ दिया Krishna जी को ऐसे?
जी जी जी, तो ब्रज में
फिर ग्यारह साल के बाद क्या बोला गोपियों ने, क्या बोला Krishna जी को ग्यारह साल के?
ये पूछना चाह रहे हैं, तो अभी हम चल रहे हैं, किस टीम की बिल्कुल बारी ना आई हो, मुझे नहीं मिल रहे सुंदर साथ जी जो नाम लिख कर आए हो ज्यादा। आई होप कोई ऐसी टीम ना रही हो जिसमें जी मिथिलेश शर्मा जी वापिस आ चुके हैं श्रृंगार से। प्रणाम जी, मैं तब से कोशिश कर रही हूँ आपको अनम्यूट करूं, आपका नाम आ चुका है। अति सुंदर,
प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
हाँ जी, क्वेश्चन दोबारा रिपीट करिए कमलेश भैया।
हाँ जी, ब्रज का विरह कैसे हुआ मीन्स जब ग्यारह साल हो गए तो गोपियों ने क्या कहा Krishna जी को?
गोपियों ने कहा कि अब आप बांसुरी ना बजाइए, हम परिवार से परेशान हो जाते हैं और हमारा फिर मन नहीं लगता है और हम आ, आपके पास नहीं आ पाएंगे, इसलिए बांसुरी ना बजाइए। और फिर वियोग हुआ, वो दोनों अलग अलग हो गए थे, फिर वियोग हुआ।
जी, बहुत सुंदर,
विरह विरह तब हुआ जब उन्होंने जाके बांसुरी बजाई थी, तो तब एकदम से शरीर छोड़ के भागी थी, तब विरह हुआ था, पहले वियोग हुआ था।
बहुत सुंदर। प्रणाम जी, प्रणाम जी भाई, परफेक्ट।
हाँ जी, परफेक्ट है। वो पहले अभी बड़ी हो गई, मीन्स पहले छोटी थी अभी बड़ी हो गई, तो बोलने लगी कि हमारा भी परिवार है, हमारे भी पति पत्नी है, पति है, तो सब बोलते हैं, तो इसलिए हम हमें घर से आने से रोका जाता है, तो इसलिए आप अभी बांसुरी भी मत बजाइए और आपके जो घुंघरू है वो भी नीचे उतार दीजिए उसकी भी।
अरे वाह, ये कितना सुंदर बताया भाई आपने। पहले किशोर स्वरूपा थी, किसी किसी की शादी नहीं भी हुई हुई थी, अब कहती है हमारे बारह ग्यारह साल बीत चुके हैं, सबकी शादियां भी हो गई, बच्चे भी हो गए, अब ना बजाया करो कहती है।
हम्म।
बहुत सुंदर, अति सुंदर जी।
हाँ जी, अभी एक बूझो तो जाने ले लेते हैं।
जी
हाँ जी, एक मिनट। हाँ चलो, थोड़ा ब्रज में भी आया था, रास में भी आया, ठीक है।
भाई धीरे धीरे बोलिएगा, ये बूझो तो।
एक मिनट, वो स्क्रीन शेयर कर दूं?
जी, स्क्रीन शेयर कर दीजिए तो दिखेगा फिर ना।
हाँ, वन मिनट,
तो तब तक सोचिए, ब्रज में भी आया था, रास में भी आया हूँ, सोचिए कौन हो सकता है। तब तक दो लाइनों से कुछ तो पता लग जाएगा, पहुंच जाएंगे हम आगे। अभी सुननी है, दो और हैं, पर तैयारी कर लो तब तक, है ना।
दो मिनट थोड़ा।
सेवा, सेवा टीम के तब तक तैयार रहिए। सेवा टीम से यदि कोई आ, सुंदर साथ नेम लिख कर आए हैं तो हैंड रेज जरूर कीजिएगा सुंदर साथ जी। सेवा टीम
हाँ जी, दिखाई देता है अभी स्क्रीन पर?
जी, आ गया भाई।
हाँ जी, ब्रज में भी आया था, रास में भी आया, महारास का आन, आनंद देखा सारा, जो था योग माया में छाया। फिर है महारास खेलकर जब सब गए निज घर, एक मैं था जो बेहद की भूमि को पार न कर पाया।
ब्रज में भी आया था, रास में भी मैं आया, महारास का आनंद भी सारा देखा सुंदर साथ जी, देखा सारा जो था योग माया में छाया। महारास खेल कर सब गए अपने निज घर, एक मैं था जो बेहद की भूमि को पार ना कर पाया। कौन है ये? जी सुंदर साथ जी, वेरी गुड। फोर्टी सुंदर साथ यदि बूझो तो जाने पे हाथ खड़ा कर देते हैं ना, it's very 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 good, it, it will be counted as eighty percent, क्योंकि बूझो तो जाने forty seven, forty eight, very good सुंदर साथ जी। मैं सेवा स्पेशली ढूंढ रही हूँ, तो सेवा से मैं जा रही हूँ हमारी किरण खुराना दीदी के पास, और मीनाक्षी जी आप उनको उन्हीं में समझिएगा। प्रणाम जी किरण दी।
नाम जी। अ, अक्षर ब्रह्म का आवेश या आत्म भी हो सकती है।
आत्म बेहद की भूमि के पार नहीं जा पाई,
नहीं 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 नहीं, अक्षर ब्रह्म का आवेश यानी धनी जी का जो।
और उस वेरी गुड, अति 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 सुंदर। मीनाक्षी जी आपने क्या सोचा था?
मैंने स- प्रणाम जी दीदी, मैंने जिब्रील यानी जोश अक्षर ब्रह्म का।
प्रणाम।
किसका? ब- हाँ जी, बिल्कुल सही है, जिब्रील यानी कि धनी जी का जोश, अक्षर ब्रह्म का आवेश, धनी जी का जोश, बिल्कुल सही, जिब्रील बिल्कुल सही उत्तर है जी।
जी धनी जी का जोश।
तो दोनों सेवा के अति सुंदर उत्तर रहे जी भाई, ये करेक्ट है ना?
हाँ जी सही, हाँ जी करेक्ट है, धनी जी का जोशी।
जी।
हाँ, दूसरा है
अनदर स्क्रीन, यस।
<laughs> मैं हूँ इस काल माया का, मैं हूँ सब में व्यापक, और मैंने देखी दो ब्रह्म लीला, कौन है?
मैं हूँ तो इस काल माया का, सब में व्यापक हूँ, पर दो ब्रह्म लीला मैंने देख ली, बताओ कौन है? अरे वाह, ये कब बनाया भाई, ये तो मुझे भी नहीं दिखाया।
तो पहले से था।
<laughs> ये तो हमको भी ना आया, हमको भी ना दिखाया। <laughs> बहुत सुंदर जी। तो अभी मैं जा रही हूँ, यस, ब्यूटीफुली रेज्ड हैंड्स, बहुत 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 सुंदर। सरोज मौर्य जी नए सुंदर साथ सीखते हुए, उनको अनम्यूट कर रही हूँ आनंद टीम से। अपना कैमरा ऑन कर लीजिएगा साथ जी। प्रणाम जी। हाँ जी, हो गया, प्रणाम जी।
दीदी। दीदी क्वेश्चन क्या है पहले क्वेश्चन
बोल रहे हैं मैं हूँ इस काल माया का, मैं काल माया से हूँ, सब में व्यापक भी हूँ, और मैंने दो ब्रह्मलीला देखी है, कौन हूँ मैं?
दीदी विष्णु जी का जीव।
अरे वाह भाई, बनाने में ज्यादा टाइम लग गया है।
नहीं नहीं, ब्रह्म लीला में विष्णु जी ने दो देखी थी।
हाँ, ब्रह्म लीला बोल रहे हैं ये, Krishna की त्रिधा लीला नहीं बोल रहे हैं कि दो देखी मैंने।
जी। अच्छा। अच्छा ब्रह्म ब्रह्म मैं हूँ काल माया का काल
ब्रह्म लीला किसको कहते हैं पहले?
ब्रह्म लीला तो जो वहाँ पे हुई केवल ब्रह्म में राज्य की लीला जो है।
जी, तो काल माया में हुई Rajji की लीला, काल माया में हुई
राज्य काल माया में ब्रज ब्रह्म लीला काल माया में ब्रज में हुई थी ना।
जी, ब्रज में हुई, और, और ब्रज में ही और भी कहीं हुई है?
और योग माया में हुई।
नहीं, योग माया नहीं पूछ रहे, वो काल माया पूछ रहे हैं।
नहीं नहीं सही है दीदी, योग माया में भी, लेकिन कौन था वो देखने वाला ऐसा है? दोनों लीला।
अक्षर ब्रह्म की आत्मा।
अच्छा है का, ओके, अच्छा सुनिए, एक मिनट सुनिए, इसको ना नीचे करते हैं, एक मिनट रुकिए। तो काल माया का हूँ पर देखी योग माया में भी हो सकती है।
हाँ जी हाँ जी, हाँ, वही।
जी, तो हूँ तो मैं काल माया का, पर देखी मैंने योग माया में भी हो सकती है। तो सोचो दो बार ब्रह्म लीला का पार्ट कौन बना है। मैं एक बार आपको म्यूट कर रही हूँ, इसमें सुंदर साथ जी, जी इसमें सुंदर साथ जी सहयोगिता निभाएँगे।
ब्रह्म से
अब एक और टीम इसमें सहयोगिता निभाएगी, यानी कि ये है तो योग माया में जो गया होगा सुंदर साथ जी वही देख पाएगा, उनमें से ढूंढिए। काल माया में बड़ी सारी चीजें हैं, योग माया में कम ही जा पाई थी, वहाँ से ढूंढना आसान है। तो कौन हो सकता है?
जी मैं चल रही हूँ, हमारी कौन सी प्यारी टीम की बारी आ रही है? कुसुम गुप्ता जी इश्क टीम से। प्रणाम जी।
प्रणाम जी। जीव,
कौन सा जी?
ब्रह्म सृष्टियों का जीव,
अच्छा भाई आप बताइएगा इसका उत्तर, मैं भी अभी
या विष्णु का जीव भी कह सकते हो।
सही है,
सही है।
वो भी गए थे ना रास में, तो गए थे ना ब्रह्म सृष्टि के जीव, और
हाँ जी,
वो तो वो तो सही है भाई, पर मैं हूँ सब में व्यापक कैसे आया इसमें?
काल माया में ब्रज में भी थे, दोनों दिन। वो जीव तो सब में रहते हैं ना, इसलिए लिखा।
हाँ, इसलिए लिखा है। हम्म, इससे देखने पे लगता है विष्णु जी हो सकते हैं, क्योंकि विष्णु जी सबके अंदर व्यापक होते हैं ना।
हाँ,
विष्णु का जीव हो गया ना एक तरह से, महाविष्णु का
हाँ नहीं नहीं,
विष्णु जी तो गए नहीं थे ना वहां पे।
जीव सब में है ना।
विष्णु जी वहां नहीं गए हैं, पर उनके बनाए
नहीं, वहाँ का जीव तो है ना, जीव तो सारे।
जी आपका बिल्कुल सही है, आपका बिल्कुल सही है, ब्रह्म सृष्टियों के जीव परफेक्ट है जी।
हाँ, वो भी हो सकता है।
बहुत सुंदर।
प्रणाम।
प्रणाम जी, प्रणाम।
प्रणाम। अभी अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, थोड़ा सा अटपटा है, उसको आपको लाइन में करके को-, किसकी बात हो रही है वो बताना है।
एक मिनट रुकना भाई, अटपटा सुनते ही दो हाथ खड़े हो गए हैं, एकता अग्रवाल जी और ज्योति सिंह जी। वेरी गुड अनुति जी। <laughs> जी अब आप बोलिए।
हाँ हाँ जी, तो मैं शब्द बोलता हूँ, अखंड ब्रज, कारण प्रकृति, सबलिक का कारण या गो, और गोकुल, तो कौन आएगा इसमें?
फिर से धीरे धीरे बोलना भाई। अखंड ब्रज, कारण प्रकृति,
हाँ जी, सबलिक का कारण,
सब लिख का कारण। ये इसका स्क्रीन शेयर होना चाहिए वैसे,
गोकुल। स्क्रीन शेयर करूं?
कर दीजिए तो अच्छा है, भूल जाता है ना।
हाँ जी, एक मिनट।
अखंड ब्रज, कारण प्रकृति, सबलिक का कारण, और क्या बोला भाई?
हाँ।
फोर्थ
गोकुल, गोकुल।
गोकुल। तो इनका एक तो क्रमशः सही करना है, इसका क्रम सही करना है, इसको सीरियल ऑर्डर में लगाना है और फिर बता-
हाँ, मैंने सीरियल में रख दिया, इसे थोड़ा वो कर दे।
अच्छा रख दिया है ऑलरेडी सीरियल में, ठीक है, उसको सीरियल में रख दिया उन्होंने। अब
नहीं, रख, रख, आप, मैं वो थोड़ा कर देता हूँ, आप बताना।
अच्छा, तो इसकी यात्रा बतानी है किसकी है ये, ठीक है।
हाँ जी, शेयर स्क्रीन करना
तो सीरियल ऑर्डर में करना है कि नहीं करना भाई?
करना है।
करना है, ठीक है। वो उथल पुथल कर रहे थे बैठ के, ठीक है, वेरी गुड। तो सबलिक, अच्छा पहले बता दिया था सही सुंदर <laughs> पहले वाला सही यात्रा बता दी हो, ये ध्यान रखना जरा। तो अब उन्होंने इधर उथल पुथल कर दिया क्योंकि उन्होंने बोला अटपटा करना है इसको, ठीक है ना। तो अब इसकी यात्रा किसकी है, पहले क्रमशः रखिए, ठीक है। आइए अब हम चलते हैं, ऐसे प्रश्न आने वाले हैं भाई, ऐसे वाले आने वाले हैं, हर टीम में डाला हुआ है। और हम चल रहे हैं सुंदर साथ के पास। कौन है वो सुंदर साथ, लेट्स सी। तो हम चल रहे हैं रहनी से ज्योति सिंह जी के पास। प्रणाम।
प्रणाम जी सुंदर साथ जी प्रणाम जी। पहले तो गोकुल होगा, इसके बाद इसके बाद कारण प्रकृति, इसके बाद सबली का कारण, इसके बाद अखंड ब्रिज।
अच्छा, गोकुल दो बार आ गया इसमें।
हाँ जी। गो, पहले पहले गोकुल हुआ, सबली के, इसके बाद कारण प्रकृति, फिर गोकुल, फिर सबली का कारण, फिर अखंड ब्रिज।
जी।
तो कौन आएगा इसमें ऐसे में?
पक्का पक्का कौन कौन है ये फिर जो ऐसे?
ईश्वरी सृष्टि के जीव है, ईश्वरी।
अच्छा अच्छा, अब अब निभाओ ईश्वरी सृष्टि के जीव के साथ। पहले आपने क्या कहा, गोकुल में आए, ठीक है ना?
हाँ, गोकुल में ईश्वरी सृष्टि के जीव आए।
जी, उसके बाद लेकर जाइए, अब कहाँ जाएँगे?
हाँ जी, इसके बाद कारण प्रकृति में जब हम सब सखियां परम सृष्टियां रास खेल रही थी तो उनको कुछ देर के लिए रखा गया।
बिल्कुल परफेक्ट परफेक्ट। उसके बाद कहाँ जाएँगे?
हाँ जी, इसके बाद फिर से उनको अ, अखंड अखंड ब्रिज में जहाँ कारण में उनको अखंड किया गया है सबली के कारण में। ठीक है जी।
बिल्कुल सही, सुंदर,
अब फिर से गो, फिर से गोकुल में आए, जो प्रतिबिंब की लीला बना तो वो सुरता रूप में आए, लेकिन जीव तो कहीं सुरता थी ना।
बिल्कुल सही, परफेक्ट, अति सुंदर। और उसके बाद क्या फिर चले गए?
नहीं, अभी तो इधर ही घूम रहे हैं जागने के बरमान में।
सोच लो।
हाँ जी, नहीं अभी तो वहाँ है ना महाकारण।
नहीं नहीं, जिनकी यात्रा, जिनकी यात्रा आपने बताई है वो तो नहीं है यहाँ।
हाँ जी, वो वो अव्याकृत के महाकारण के शुद्ध सूक्ष्म के कारण में अब अखंड हो गए।
<laughs> नहीं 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 नहीं। <laughs>
हाँ?
नहीं नहीं नहीं, आप उन पे नजर, बहुत सुंदर बता दिया आपने ज्योति जी, अति सुंदर। एक और सुंदर साथ बताएँगे कि गोकुल के बाद क्या वो कहीं चले गए? सुंदर साथ जी, ये इनमें से जिनके हैंड रेज्ड है, मैं आ सकती हूँ किसी के भी पास? भाई आप, हाँ जी, वेरी गुड। वो सीरियल ऑर्डर में कमलेश भाई जी लगा रहे हैं, हम जा रहे हैं दुष्यंत भैया के पास, और वो भी ईमान टीम से। प्रणाम जी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी। तो ये जो कुमारिका सखियां हैं उनकी जीव की बात हो रही है ना जी?
जी।
तो वो गोकुल में थे, फिर जब ब्रह्म सृष्टि के जीव रास मंडल योगमाया में चले गए, कारण सुसुप्ति है नहीं, उसमें सुसुप्ति अवस्था में रखा गया कारण प्रकृति में।
जी।
फिर जब सबलिक के कारण में अखंड किया गया ब्रजलीला, तब उनको स्थान मिल गया, जीवों को अखंड कर दिए।
जी।
फिर उनकी सुरता आ गई है प्रतिबिंब की लीला में, फिर से गोकुल में।
जी। जी।
तो सुरता यहाँ पे आ गई है, तो वो सुरता विरह के बाद वो पहुंची अव्याकृत के महाकारण के शुद्ध कारण में।
नहीं, ये Ved ऋचाओं की पहुँची है भाई, इनकी कहाँ पहुँची?
जी Ved अच्छा ये जीव, अच्छा ये जीव है ना, तो ये जीव तो अभी तक भी, अभी तक भी भटक रहे हैं।
ये Ved ऋचा, ये Ved, ये कौन से जीव हैं भाई? कहाँ से शुरू किया आपने? ईश्वरी सृष्टि से। ये ईश्वरी सृष्टि की सुरता की, वो जीवों की सुरता की बात हो रही है। अब वहाँ पहुँच चुके हैं आप गोकुल में।
अच्छा।
हाँ जी, तो वो सुरता कहाँ गई वापस? जीव तो भटक रहे हैं, पर सुरता कहाँ पहुँच चुके थे हम?
अच्छा अच्छा। सुरता ईश्वरी ईश्वरी सृष्टि की जो गोकुल वाले जीवों की सुरता।
हाँ जी, जो गो ये अखंड ब्रज में जो अखंड हो चुके, वो जीवों की सुरता गोकुल में आई ना, तो वो जीवों की सुरता अब कहाँ चली गई वापस?
हाँ जी। हाँ जी सुर वो सुरता तो
जहाँ से आई थी कहाँ चली?
जहाँ से आई थी हमारी जाएगी, बिल्कुल बिल्कुल।
कहाँ से, कहाँ से आई थी भाई?
वो सुरता तो सबलिंग के कारण से आई थी,
बिल्कुल सही, तो वहाँ पे वापस चली गई। और एक ही हमारा बच्चा भी था सभी का कारण, है ना?
वहाँ पे चली गई। हाँ जी बिल्कुल।
बिल्कुल सही, अति अति प्रणाम जी, प्रणाम जी।
गोकुल।
हाँ जी, तो सही है, इसमें ईश्वरीय सृष्टि के ब्रज वाले जीव की यात्रा है
जी बिल्कुल सही, वो सुरता रूप भी हुए और वापस भी पहुँच गए सुंदर साथ जी। ये नए जीव नहीं आए इसमें जो उन्होंने धारण किए। जी भाई,
हाँ जी, तो ऐसा भी एक क्वेश्चन आने वाला है, इसलिए हम बता दिया उसका सैंपल।
ये मैंने नहीं बनाए सुंदर साथ जी।
चलो अभी पूछ लेते हैं कि जो दान लीला हुई थी, दान लीला का सिखापन क्या है आज की, आज के परिप्रेक्ष्य में?
दान लीला का सिखापन और इस बार की पूरी सहयोगिता की सेवा का सहरा जो जाता है वो हमारे कमलेश भाई जी के उस पे जाता है। पूरी सहयोगिता की प्रेपरेशन उन्होंने की है। मैं केवल उसको सुंदर बना बना के इफेक्ट्स डाल रही हूँ, कुछ नहीं कर रही और सब कुछ हमारे भाई ने किया है। प्रणाम जी। हाँ जी जी सुंदर साथ जी, दान लीला का सिखापन पूछ रहे हैं कि आज के परिप्रेक्ष्य में, आज के परिप्रेक्ष्य में क्या जाता है। हाँ जी, बहुत कम इसमें हैंड रेज हुए हैं अभी तक, काउंट हो रहे हैं सुंदर साथ जी, भूलना नहीं, आज लेजीनेस नहीं कर सकते, आज तो हाथ खड़े करने की प्रैक्टिस करानी है। ये सारे दिन हैंड रेज की प्रैक्टिस होगी, सारे दिन, आज कल परसों, इतनी आदत पड़ जाएगी कि सुंदर साथ रह ही नहीं पाएगा हैंड रेज किए बिना। जी, दान लीला का सिखापन आज के परिप्रेक्ष्य में यदि आपने अपनी टीम का नाम साथ में लिखा है तो ही पूछा जाएगा। हम चलें कन्नू भाई जी ब्रह्म ज्ञान से। प्रणाम जी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी सुंदर साथ जी।
दान लीला तो प्रेम की लीला थी सुंदर साथ जी, तो हमें यहाँ ऐसे ही अ, प्रेम में सभी के साथ खेलना चाहिए, वही बात हमें सिखापन मिलती है प्रेम के बारे में।
जी बहुत सुंदर, अति सुंदर। ये सिखापन डिफरेंट भी हो सकते हैं अपने अपने हिसाब से, जो आपका दिल कहे। अति सुंदर। अब मैं चल रही हूँ जिन्होंने अभी तक उत्तर नहीं दिया है। दाईबेन ने एस के टी एल लिखा हुआ है कम से कम, इसलिए मैं उनके पास जा रही हूँ। आप अपनी टीम का नाम भी बताइएगा दाईबेन। प्रणाम जी।
आनंद, आनंद टीम है हमारी टीम का नाम।
वो आनंद टीम उनको सिखाएँगी आज कि उनको आनंद कैसे लिखना है। जी दाईबेन आप उत्तर दीजिए।
हाँ।
प्रणाम जी।
दान लीला प्रेम के लिए की जाई है कि जिस तरह व्रज में गोपी प्रेम करती थी, उतना गृह कार्य करते ही अपने धनी जी को प्रे-, दि-, दिल, दिल में बसाती थी प्रेम से। इस, उसी तरह आप जागनी ब्रह्मांड में आपको ही प्रेम दिल में बसा कर रहना है।
अरे वाह, बहुत सुंदर। नए सुंदर साथ बोलते हैं ना, बहुत खुशी होती है, आपको पता नहीं कितनी, कितना हर्ष होता है। अच्छा बताओ दही बहन, ये दान लीला होती क्या थी, आप वो बताओ।
दान लीला में गोपियों Krishna जी को दान की लीला किया करती थी।
क्या दान करती थी? प्रेम दान करती थी, क्या दान करती थी?
ले मटकी लेकर लो दूध दही ले, लेकर जाती थी और Krishna को देती थी।
पानी, पानी देती।
Krishna गोवालों को बांट देते थे और उसको प्रेम की लीला करने का मौका मिलता था।
अरे बहुत सुंदर। अच्छा आपको कैमरा ऑन करना आता है दही बहन?
Krishna जी और
कैमरा ऑन करना आता है आपको?
हाँ, प्रयत्न करती हूँ।
हाँ प्रयत्न कीजिए, आज से अपनी टीम में भी कैमरा ऑन करके बैठिएगा। बहुत सुंदर बताया, आपको पता है सबसे सुंदर बताया है कनु भाई जी और दाई बहन ने आज, अति सुंदर दान लीला के बारे में। आप तब तक प्रयत्न कीजिए, अति सुंदर। हम दूसरे मेंबर के पास, रंजना त्रिवेदी जी, ईमान टीम, प्रणाम जी। कैमरा ऑन करना जरूरी है जी, क्विकली, नहीं तो मैं वसंत भाई जी के पास जा रही हूँ।
जी
प्रण, जी प्रणाम जी।
जी जी प्रणाम।
दान लीला, दान लीला बतानी है दीदी।
दान लीला वो गोपियाँ इसलिए करती थी कि हमें Krishna जी से मधुर भरी बातें करने का मौका मिल सके, और जो छाछ लेकर के जाते थे ग्वाल वालों में Krishna जी बांट दिया करते थे।
बहुत सुंदर। आज के परिप्रेक्ष्य में क्या हो सकता है इससे सिखापन? ईमान टीम से रंजना जी।
जी आपने बहुत सुंदर बता दिया दान लीला, बहुत सुंदर।
हमने
आप बता रहे हैं, कुछ बता रहे हैं दीदी?
जी ये बता रहे थे हमें ये त्रिधर लीला जब से हमने ये सुनना शुरू किया है बहुत अच्छा लगा है, सुन करके बहुत अच्छा लग रहा है। मैंने कभी पहले त्रिधर लीला कभी सुनी नहीं थी। अभी एक महीना हुआ है अभी।
जी बहुत तो उन्होंने यही सिखापन दान लीला से ले लिया। बहुत सुंदर लगा ये सुन के, और ये सुनेंगे अभी रंजना जी, पूरे एक्सपीरियंसेस मंडे के लिए सेव करके रखिए। मंडे सब सुंदर साथ की यही लीला होने वाली है, यही प्रेम के आदान प्रदान की लीला मंडे करेंगे। रहनी से वसंत भाई जी, प्रणाम जी।
जी प्रणाम जी। दान लीला से हमें ये सीख मिलती है कि हमें घर काम पूरा क- करके हम धनी जी से जुड़ जाए, घर वालों को सब माया को हटा लेंगे ऐसे, क्योंकि दान लीला के वक्त मक्खन लेके जाते थे, दही मक्खन लेके गो तो धनी जी को देते थे। धनी जी क्या करते थे, वो मक्खन और दही ग्वालों को बांटते थे, ग्वाल चले जाते थे वन में और राज्य सखियों के साथ अपनी लीला करते थे, प्रेममय लीला। वैसे इधर भी हमें ऐसा ही करने का है कि सब काम धनी जी को मिलने के लिए सबके सबसे पहले एक सब काम हटा दे, पूरे कर लेने के माया के, और धनी जी से जुड़ जाने का है।
जी बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
प्रणाम जी।
रहनी टीम को बहुत बहुत बधाई। भाई आप बता दीजिए आपने क्या सोच रखा?
हाँ वही लिखा था मैंने भी, वसंत भाई ने बताया वही कि हमको ही, हमको भी हमें इस मायावी सुखों को साइड में करने का है। जैसे धनी जी वो सब दही ब, बा, सब बांटते थे मक्खन दही, ऐसे ही हमको मायावी सुखों को साइड में कर कर हमें धनी जी के वांगमय स्वरूप को ही प्रेम करना है।
बहुत सुंदर। और पता है सुंदर साथ जी, मेरे दिल में भी पहले कभी आया नहीं है, पर अभी सुन के ऐसा लगा कि कुछ एक्स्ट्रा सूत काटेंगे तो दान करेंगे ना, दान लीला तभी होगी। एक्स्ट्रा सूत काटना पड़ेगा, उन सखियों को भी देना पड़ेगा साथ साथ जो काट नहीं पा रही हैं, उनके भी तकले सीधे करने पड़ेंगे, और एक्स्ट्रा समय भी निकालना पड़ेगा माया में से, और पिया पे अर्पित करना पड़ेगा, बैठना पड़ेगा। अति सुंदर, बहुत सुंदर। जी भाई।
अरे समय तो हो गया दीदी, एक दो क्वेश्चन ले लेते हैं इसमें।
जी जी ले लीजिए बिल्कुल।
हाँ जी, ओ,
हम, हम बैठते हैं भाई, आज मीठी बत्तियां भी नहीं है, भाव भी नहीं है, टेक क्वेश्चंस जो आपके पास हैं।
हाँ जी। अभी वैसे ही उखन लीला से हमें क्या सीखा मिलता है? लीला तो सबको मालूम है।
उखल लीला, और इसमें सहयोगिता में कोई भी गलत नहीं होगा सुंदर साथ जी, जो सिखापन आपके दिल से आ रहा है आप वो बोल सकते हैं, तो इसमें हर एक के दिल से अलग-अलग भी आ सकता है, तो इसमें सब सही होंगे, कोई गलत नहीं होगा जी।
हाँ जी, हाँ जी।
तो ये हैंड रेज नॉर्मल वाले नहीं है आज, याद है ना सुंदर साथ जी, ये काउंटेड वाले हैं आज, तो काउंट हो रहे हैं, तो इसलिए देखते हैं इसमें कौन सी टीम सबसे आगे रह रही है। शांता जी और वो सब काउंट कर रहे हैं, इसका रिजल्ट आएगा मंडे को, प्रॉपर फर्स्ट राउंड का रिजल्ट मंडे अनाउंस कर दिया जाएगा। हैंड रेज में कौन फर्स्ट रहा और राइट आंसर देने में कौन फर्स्ट रहा रिवीजन की लीला में। जी अभी हम चल रहे हैं, हाँ जी, नीलम मिड्ढा जी ने नहीं किया हुआ। सुमन भंडारी जी जागनी टीम से प्रणाम जी।
यशोदा जी ने जैसे दूध उबालने के लिए रखा था और दूध वो गिर जाता है और Krishna जी यशोदा का पल्ला पकड़ लिया और फिर कहने लगे मुझे माखन दो। यशोदा जी दूध देखने के लिए चली गई थी। Krishna जी को ये बात अच्छी नहीं लगी थी और उन्होंने माखन वाली मटकी को टुकड़े टुकड़े कर दिए थे उनके। यशोदा जी ने गुस्से में आकर Krishna जी को रस्सी से बांधने का प्रयास किया और रस्सी चार उंगल छोटी हो जाती थी वो। फिर Krishna जी ने देखा मैया बहुत परेशान हो रही है तो उन्होंने रस्सी ऐसी कर दी और वो अपना आप बंध गए थे। यशोदा जी ने Krishna को उखल से बांध दिया। यशोदा जी को काम करने के लिए चली गई। फिर Krishna जी को जोर लगाया और उखल मतलब वो उखड़ गया था और वो पेड़ में अपना आप ही बंध गए थे।
जी ये तो बिल्कुल परफेक्ट बताइए आपने, अति सुंदर। इससे सिखापन क्या मिलता है आज? सोचो सोचो
हम भी जैसे हम भी मतलब काम करते करते जिस तरह हम अपना घर का काम करते करते पूरे टाइम भगवान वो धनी जी के काम करते।
जी। बहुत सुंदर, आपने ये सहयोगिता निभाई, आपने लीला बहुत सुंदर बताई। अब हम चल रहे हैं प्रेम टीम से नीलम मिड्ढा जी की ओर और, जानते हैं आज क्या सिखापन मिल रही है उस।
प्रणाम दीदी।
प्रणाम जी।
दीदी इसमें नल ग्रीव, अ, नल कुबेर और मणिग्रीव को ये, अ, वो, अ, वृक्ष बन गए थे, उन्होंने बड़ों का आदर नहीं किया था और यही हमें शिक्षा मिलती है कि हमें बड़ों का आदर भी करना चाहिए और उनकी मुक्ति भी हो गई थी, Krishna जी के द्वारा मुक्ति भी हो गई कि हमें
अरे वाह, बहुत सुंदर। अति ये कल ही किया क्या रिवीजन? जब कल किया, कब किया?
बहुत दिन से हो रहा।
<laughs> बहुत दिन से हो रहा है। वेरी गुड, अति सुंदर। इस टीम का रिवीजन मैंने भी देखा है, सुंदर साथ जी सारे पार्टिसिपेट करते हैं, बिल्कुल नए आए सुंदर साथ सबसे ज्यादा प्रश्न पूछते हैं और उत्तर देते हैं। वेरी गुड, अति सुंदर। और एक सुंदर साथ के साथ पास और जाऊंगी और वो हैं प्रफुल्ला बेन। आपने नाम नहीं लिखा हुआ है पर मैं आपके पास आ रही हूँ। आप अच्छा सेवा लिखा हुआ है उन्होंने छुपा के, तुम प्रेम सेवा से पाओगे पार, मिल गया मुझे स्लोगन, तो आपने लिखा हुआ है जी। सेवा टीम से प्रफुल्ला बेन, प्रणाम जी।
प्रेम प्रणाम जी, क्योंकि यहीं से हमें शिक्षा मिलती है ओखली से कि जब जसोदा जी ने क्रोध किया तो कान्हा नहीं बंधा, जब उसे प्रेम से वो मैया री-, अ, अ, वो बैठ गई रोने के लिए, तो उसका विरह देखकर उसके प्रेम में धनी ने वो क्या किया कि अब मैं बंध गया हूँ, अब आपको बांधने की जरूरत नहीं। तो इसी संसार में भी हमें धनी को ऐसे नहीं रिझाना है। धनी को जब हम प्रेम से रिझाएंगे ना, क्रोध से तो वो रिझने वाला ही नहीं है। तो धनी को जब हम प्रेम से रिझाएंगे तो वो जरूर हमारे दिल में बस कर हमारे साथ लीला करेगा, मीठी मीठी बातें करेगा और सारी लीला का आनंद भी हमें यहाँ बैठे बैठे मिल जाएगा। मेरे दिल में तो ये आया है।
अरे वाह, बहुत सुंदर, अति सुंदर।
प्रेम प्रणाम।
इसीलिए सबके दिलों के भाव अति सुंदर। जी भाई, आप भी बता दीजिए आपने क्या लिखा है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, मैंने तो लिखा है कि जैसे कि नल कुबेर और जो मणिग्रीव एक वृक्ष बनकर जड़ जैसे बन गए थे, जड़ जैसे बन गए थे, वो उन्होंने जो नारद जी का सम्मान नहीं किया था उसने उनको श्राप मिला था, तो जड़ जैसे बने। इसलिए हम, हमें आज की तारीख में धनी जी के प्रति ईमान नहीं लाते हैं और हम जड़ जैसे इस संसार में भटक रहे हैं। और धनी जी हमें छुड़ाने के लिए ओखली का सहारा ले, जब पहले ओखली का सहारा लिया था धनी जी ने उनको छुड़ाने के लिए, वैसे ही धनी जी ने आज हमें वाणी दी है और अलग-अलग सतगुरु के माध्यम से हमें इस मायावी संसार से छुड़ाते हैं।
हम्म, बहुत सुंदर। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगी कि जब भी ये प्रश्न आए तो आपने जो लिखा हुआ है ना उसका उत्तर जरूर साथ में बताया करना। बहुत सुंदर, अति सुंदर। प्रणाम जी। जी भाई,
हाँ, वैसे ही अभी गोवर्धन लीला से क्या सबक शिक्षा?
गोवर्धन लीला से क्या शिक्षा मिलती है? तो कुछ नहीं आया। आपने देखा सिंगार का कोई नग नहीं गिना गया, रामते कितनी हुई, किसमें ताली बजाई, किसमें गाया, किसमें हमने नृत्य किया, कुछ नहीं पूछा गया आज के परिप्रेक्ष्य।
नहीं नहीं दीदी, आज तो ब्रज का ही चल रहा है ना, इसलिए कल रास का आएगा।
जी <laughs> नहीं, उसमें भी नहीं आएगा ना कोई नग गिनेंगे, ना कोई रामतों में ये आएगा कि कितनी प्रकार की खेली गई। आज के परिप्रेक्ष्य में सिखापन क्या मिल रहे हैं, उससे सीखने को क्या मिल रहा है, ये कवर किया जाएगा कल भी, है ना भाई?
हाँ जी, हाँ जी।
हाँ, मैंने कहा कंफर्म कर लूं। <laughs> जी हाँ जी। तो अभी हम जा रहे हैं, जिस टीम की बारी ना आई हो ना, मैं उनको ढूंढ रही हूँ। सुंदर साथ जी, समर्पण के पास जा रही हूँ फिर से, क्योंकि तकरीबन सबकी आ चुकी। तरवीन गुप्ता जी, समर्पण टीम, प्रणाम जी। प्रणाम जी तरवीन जी, प्रणाम जी। ये तो प्रश्न बनाने वालों में से थी ये पीडीएफ में। जी प्रणाम जी। वो आपकी आवाज नहीं आ रही भाभी।
ईयरफोन आ गई, आ गई जी।
प्रणाम जी। प्रणाम जी। हाँ जी, मैं अभी अभी ज्वाइन कर पाई हूँ।
जी।
अ, गोवर्धन लीला से हमें अ, आज के परिप्रेक्ष्य में यही सिखापन मिलता है कि जैसे तब श्री Krishna जी ने अ, सब सखियों को अ, जैसे इंद्र, इंद्र की पूजा करते थे, उससे छुड़वा के अपनी एक तरफ लगाया उन्होंने। तो आज भी हमें सब एक सिर्फ Rajji पर ही विश्वास करना है, Rajji वाणी पर ही हमें चलना है। यही।
अति सुंदर, बहुत सुंदर। और ये पीडीएफ के क्वेश्चन आंसर्स जो बनते थे उसमें आपका भी रोल रहा है ना तरवीन जी?
हाँ जी, हाँ जी, रहा है उनका बहुत बड़ा है, वही बनाती है सब कुछ।
<laughs> जी बिल्कुल सही, अति सुंदर, सब कुछ ही डाल दो अब आप ना, मुझे पता है कि किसका कितना रोल।
नहीं।
बहुत सुंदर। तो तरवीन भाभी का बहुत बड़ी सेवा इसमें रही है। बीतक साहब के प्रश्न भी बनते थे और श्री कृष्ण त्रिधा लीला के भी। अति सुंदर। मुझे एक और बड़ा प्यारा लगता है भाई इसमें, ये तो Rajji की ओर से है, हमारी ओर से भी एक सिखापन मिलता है। जैसे उन्होंने छोटी छोटी डंडियां लगा के खुद को हौसला दिया था ना कि हाँ तूने भी लगाई हुई है, तो हम भी अपनी छोटी छोटी डंडी जरूर लगा दें, हमें खुशी मिलेगी उसमें कि हम भी कुछ कर पाए है। उस उंगली पे ये सारा उन्होंने संभाल रखा है। सुंदर साथ जी। हाँ जी भाई, आपने क्या लिखा हुआ है?
हाँ वही लिखा है दीदी आपने जो
ओ, यही लिखा हुआ है, ये पता था जी।
<laughs> हाँ, सेम।
बहुत सुंदर
और लिखा था कि मूर्ति पूजा नहीं करनी है, वो तो जड़ है, हमें मुख श्रीमुख वाणी दी है, उस पर ही बातें करनी है।
जी, बहुत सुंदर। और सुंदर साथ जी, केवल लास्ट मार्च 2023 में जुड़ा हुआ ये सुंदर साथ, जिसका नाम कमलेश भाई पटेल है, केवल इतने समय में कितने डीप में जा रहे हैं वाणी मंथन के द्वारा। एक दिन भी वाणी मंथन नहीं छूटता। आपके लिए भी, आपके चरणों में भी कोटान कोट प्रणाम। पहली सहयोगिता ऐसी रही चर्चनी की सुंदर साथ जी, पूरी सहयोगिता खुद ही Rajji ने ही सेवा ली हो इस जीव से, पर खुद बनाई थी पूरी बैठ के, ईच एंड एवरीथिंग। सेकेंड, उसमें सुंदर साथ ने सहयोग दिया था, प्रश्न बूझो तो जाने कुछ कुछ बनाकर भेजे थे। दूसरी सहयोगिता I was only half I was doing, half Kamlesh भाई जी वाज डूइंग, और साथ में सुंदर साथ ने सेवाएं भेजी थी प्रश्न बना बना के। Now he has taken the whole, I am doing nothing. और इस बार कोई प्रश्न भी किसी से, बहुत कम सुंदर साथ हैं जिनसे लिया गया है, सारे प्रश्नों की जिम्मेदारी भी उन्हीं की है। तो सहयोगिता के लिए आपके चरणों में प्रणाम जी। जी।
नहीं नहीं दीदी, प्रश्न तो बने हुए थे पीडीएफ में, सब सुंदर साथ ने मिलकर उसमें से लिया मैंने कहा।
जी।
चलो अगला एक, एक क्वेश्चन रह गया है, वो पूछ लेता हूँ।
और बहुत सारे हैं सुंदर साथ जी, ऐसे कवर कर जाते हैं कमलेश भाई जी ना, ये सारे नए बन रहे हैं, ये कहीं नहीं बने हुए थे। जी भाई लास्ट लास्ट लास्ट।
नहीं बन हाँ, तो जब ब्रज लीला सब पूरी हुई, मीन्स ग्यारह वर्ष बावन दिन हो गए, तो वो शाम को Krishna जी कहाँ पहुंचे थे?
ये बड़ा सुंदर प्रश्न है, ध्यान से सोच के बताना है। ये दोबारा नहीं रिपीट करेंगे, एक क्वेश्चन ऐसा भी रख लेंगे, दोबारा नहीं रिपीट करेंगे, हियरिंग टेस्ट भी हो जाएगा। कितनी कंसंट्रेशन से सुंदर साथ सुनते हैं मुरलीधर की तरह, बहुत ध्यान से सुनना पड़ेगा प्रश्न को, मैं नहीं रिपीट कर रही अभी जी। तो हम जा रहे हैं जी, हैंड रेज करते रहना पड़ेगा सुंदर साथ जी, रह जाएगी आपकी टीम पीछे रह जाएगी, आपने हैंड नहीं रेज किया था। काउंट हो रहे हैं, चाहे आता भी नहीं था पर हैंड रेज किया हुआ था आपने, आता भी नहीं था ऐसा भी नहीं होना चाहिए, ये गलत इंफॉर्मेशन जी। दीक्षा शर्मा जी जागनी टीम से प्रणाम जी, ऐसे नहीं हाथ खड़े कर लो, आता भी नहीं है जी।
प्रणाम जी। वो नित्य वृंदावन, नित्य वृंदावन में गए
प्रणाम Krishna जी।
हाँ जी।
अच्छा, बेटी बोल रही है कुछ उधर, वो मासी है जिसकी आप। <laughs> हाँ जी, तो भाई एक बार रिपीट कीजिएगा फिर से।
हाँ जी, प्रश्न था कि जब ग्यारह वर्ष बावन दिन हो गए तो उस शाम को Krishna जी पहले कहाँ पहुंचे?
जी,
बावनवें दिन की शाम को।
तो ये तो करेक्ट है फिर।
नहीं नहीं, बावन के दिन की शाम को पहले कहाँ पहुंचे?
पहले कहाँ पहुंचे? अच्छा अच्छा, उन्होंने वो वर्ड बोल दिया बीच में, वो मैंने सुना नहीं। जी जी जी, पहले बोला था, पहले दीक्षा जी, बाद में वहां पहुंचे जो आप बोल रहे हो ना। एक मिनट, अब एक और के पास आ, रुको, मुझे बड़ी खुशी हो रही है शशि गुप्ता जी, आपका हाथ खड़ा देख के, आप बताइए। चलो प्रेम टीम, प्रणाम जी। पूछने वाला भी प्रेम का और बताने वाला भी लास्ट प्रश्न प्रेम के। जी जल्दी मिल नहीं रहा कॉपी में से शशि गुप्ता। कहाँ गए जल्दी बताओ, हस्बैंड नहीं है घर पे? आवाज लगाओ। नहीं है घर पे, कहाँ है? अच्छा चलो खुद ही बताना पड़ेगा, आप बताओ फिर कहाँ गए थे Krishna जी बावनवें दिन की शाम को? नहीं लिखा हुआ उसमें। ट्राई करो, ट्राई करो, कोई बात नहीं, ट्राई करो। आपकी आवाज नहीं आ रही शशि दीदी, कान में कुछ लगाया है तो उतार लीजिए। नहीं है? नहीं कोई बात नहीं, लगाना नहीं है, आप बताइए बताइए, उठना नहीं है।
वो फोन करके तो नहीं पूछ रहे।
अर्थ लगा रखा है।
हाँ अब आ गया, आ गया जी, आ गया। बताओ, ट्राई करो कहाँ गए, गए होंगे। इट्स ओके, कहाँ गए होंगे दीदी? बावनवें दिन की शाम को Krishna जी, जल्दी से, नहीं तो मैं जा रही हूँ किसी और।
गोपी- गोपियों के साथ हर रोज कहाँ जाते थे?
वनों में गए।
ये देख, ये देखो प्रेम, ये प्रेम टीम की सहयोग, ना ना, ये प्रेम टीम की सहयोगिता चालू हो गई है अभी, वो नहीं करना है अभी।
आपने घुमा सीधे सीधे
जी बताइए।
वनों में,
पक्का नित्य वृंदावन में गए थे, मुझे तो ऐसा लग रहा है।
वनों में नहीं, नित्य वृंदावन तो योग माया में है।
तो फिर गए नहीं ना, गए नहीं?
अच्छा
वो तो तब गए थे जब उन्होंने कहा था कि भाई अब हम, अ, मतलब वो उनसे के दूर होने लगी ना गोपियां, तो उन्होंने तब वो गए थे, तो उन्होंने ग्वाल वालों को
तो ये वही तो पूछ रहे हैं, वही तो पूछ रहे हैं दीदी, जब दूर होने लग गई बावनवें दिन कहाँ गए, यही तो पूछ रहे हैं।
उनमें दिन नित्य वृंदावन में बाद में गए हैं योग माया में तो।
<laughs> बिल्कुल सही बताया आपने, अति सुंदर। पहले वो यहीं के वृंदावन में गए काल माया के, फिर वो नित्य वृंदावन में गए। और अति सुंदर सहयोगिता कमलेश भाई जी और शशि गुप्ता जी की प्रेम टीम की, बहुत सुंदर। प्रणाम जी। वो कुछ बोल रही हैं, बोल रही हैं दीदी। हाँ जी। ओ,
नहीं बताया, कुछ भी नहीं बताया आज का कि आज ये प्रोग्राम का बारे में मैं तो यही खोला था और रात को सुंदर साथ ने बताया हमें कि कल को होगा।
ओहो, तो फिर तैयारी नहीं की?
और ये दो दिन से, दो दिन से आई।
कल भी है, कल भी है, परसों भी है, ठीक है।
हाँ, अब तो मैं, अब तो मैं सब लगी रहूंगी ना, एक दिन पहले से पता लग जाना चाहिए ना। तो इतनी मेहनत कर रहे हैं।
बिल्कुल सही। ये देखो इतनी मेहनत कर रहे हैं, बोल रही हैं कि पता ही नहीं लगा मुझे।
और।
कल भी है परसों भी, और कमलेश भाई नहीं है उसमें, तो कोई और है, अब और अच्छे से तैयारी करनी पड़ेगी। प्रणाम जी। <laughs> जी जी भाई, जयकारा लगाएंगे या एक और प्रश्न है?
नहीं, हो गया दीदी।
जी आप ही जयकारा लगाइए भाई।
हाँ जी, बोलो श्री Prannath प्यारे की जय।
बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी। और इन सेवाओं के लिए अभी सहयोगिता बन रही हैं, अभी छह बनी है भाई कि सात टीमें बनी हैं अभी?
सात, सात बन गए।
सात टीम्स फर्स्ट बनकर तैयार हो रही हैं, आठवीं की तैयारी चल रही है। मेरी ओर से अभी तीन ही फाइनल हो पाई हैं, धीरे धीरे चल रहा है, पर साथ में ये तैयारी करना वेरी अमेजिंग सेवाज फॉर मल्टीपल सेवाज। भाई आपके चरणों में प्रणाम जी। आज मुझे बहुत डांट पड़ने वाली है जी।
करे हैं मैक्सिमम सभी टीम्स ने। ऐसा कोई, अ, कोई टीम ऐसी नहीं रही जिन्हों जिनके सुंदर साथ जी ने हैंड रेज नहीं करे। और काउंट करना तो पॉसिबल वैसे था नहीं, क्योंकि सुंदर साथ जी का उत्साह दिख रहा था। मैं सिर्फ उनके उत्साह के पीछे ही मतलब अ, खो गई। तो और आंसर्स भी सभी के बिल्कुल राइट थे, किसी के आंसर्स भी गलत नहीं थे। नए सुंदर साथ जी बहुत बढ़ चढ़ के आगे आए हैं हैंड रेज में भी, तो ये देखकर बहुत बहुत अच्छा लग रहा है।
जी सुंदर साथ जी, यही हमारी काउंटिंग थी एक्चुअली में आज।
Pranam जी।
अति सुंदर आप सबका प्रयास, बहुत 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 सुंदर। किरण खुराना दीदी के पास भी जाना चाहूँगी। किरण दीदी प्रणाम जी, आप दोनों की सेवा के लिए आगे आने के लिए, सुंदर साथ जी अपने हैंड रेज नहीं किए, सेवा के लिए आगे आने के लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। सेवा टीम और जागनी, प्रणाम जी।
नाम जी। अ, सही में वो शांता जी सही कह रही हैं, वो स्क्रीन में इतनी जल्दी जल्दी हैंड रेज होते तो वो हिलती जाती है स्क्रीन। तो फोटो क्लिक कर लिए हैं वैसे मैंने, तो काउंट करके बताऊँगी बाद में, पर सबने बहुत जल्दी जल्दी हैंड रेज करे और आंसर भी सबके सही थे।
जी
बहुत मतलब अच्छे से सेवा नहीं कर पाई मैं, लेकिन कोशिश करूँगी काउंट करने की।
प्रणाम जी, प्रणाम जी। आपको काउंट करने की जरूरत ही नहीं है, आपने स्क्रीनशॉट लिए, बहुत सुंदर सेवा की, क्योंकि हमारा सारा सुंदर साथी फर्स्ट कैटेगरी से नीचे आ ही नहीं सकता कोई। सारी टीमों को बहुत बहुत बधाई हो, थैंक यू सो मच जो इतनी मेहनत की। हाँ, ये जो इन्होंने मेहनत की है ना, ये, ये सहयोगिता के अंकों में जरूर काउंट करेंगे इनको, जो ये लिख कर भेजेंगे रिजल्ट के रूप में। और आज प्रेम टीम की ओर से, जागनी की ओर से और सेवा की ओर से ये बहुत सुंदर जो सहयोगिता रिवीजन की लीला निभाई गई, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सुंदर साथ जी। प्रणाम जी, प्रणाम जी। जी।